हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास 11th English का Snapshot Book से तीसरा चैप्टर Mother's Day. ठीक है, इसके राइटर है J.B. Priestly. अब Mother's Day क्या है? एक प्ले है। तो किसी भी प्ले के राइटर को हम लोग क्या बोलते हैं? प्ले राइट बोलते हैं। ये वर्ड आप याद रखिएगा। तो एग्जाम में अगर आपको प्ले राइट वर्ड देखने को मिले तो आप समझ जाइएगा वहाँ पे J.B. Priestly का बात हो रहा है। ठीक है, चलिए अब चूंकि चैप्टर का नाम है Mother's Day, तो आपको पता होना चाहिए Mother's Day कब मनाते हैं, आपको शायद मालूम भी होगा। तो Mother's Day हम लोग सेकेंड संडे इन मई, मई महीने का दूसरे संडे को, ठीक है, मना लेते हैं, चाहे वो किसी भी तारीख को पड़े। उसी तरीके से फादर्स डे भी आपको मालूम होना चाहिए, तो ये हम मनाते हैं थर्ड संडे इन जून, जून महीने का, अ, तीसरा संडे को। ठीक है, चलिए ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखते हैं। लिखा है कि the following play is a humorous portrayal of the status of the mother in a family. एक फैमिली में माँ का क्या स्टेटस होता है, इसको एक काफ़ी ह्यूमरस तरीके से, हंसी वाले तरीके से इस प्ले में बताया गया है। पढ़ेंगे डिटेल में, समझेंगे। ठीक है, let us read on to see how Mrs Pearson's family reacts when she tries to stand up for her own rights. Mrs Pearson इस प्ले की मेन कैरेक्टर है, इन्हीं का बात हो रहा है, यही वो माँ है। ठीक है, तो जब ये अपने हक के लिए खड़ी होती है तो देखते हैं उनका फैमिली कैसे रिएक्ट करती है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है यहाँ पे। तो सबसे पहला जो हमने ऊपर में देखा मिसेस पियर्सन, उनका पूरा नाम है मिसेस एनी पियर्सन, ये हो गई पहली कैरेक्टर। दूसरे हो गए जॉर्ज पियर्सन, ठीक है, ये इनके हस्बैंड है। तीसरा डोरिस पियर्सन, ये इनकी डॉटर हो गई, ठीक है, इन दोनों की। और चौथा हो गया सिरिल पियर्सन, ये इन दोनों का बेटा हो गया, ठीक है, मतलब ये दोनों भाई बहन है। और पांचवा मिसेस फिट्जराल्ड, ठीक है, ये एक नेबर है, पड़ोसन है, ठीक है। पड़ोसन होने के साथ साथ ये फॉर्च्यून टेलर भी है, मतलब हाथ देख के किस्मत बता देती है। ठीक है, चलिए डिटेल में समझते हैं ये प्ले जो है कहाँ पे हो रहा है, ये सीन हो रहा है। देखिए, the action takes place in the living room of the Pearson's house. Mrs Annie Pearson का घर है, पूरा ये प्ले इन्हीं के घर में होगा। ठीक है, तो इनका जो लिविंग रूम है, जो हॉल रूम है, वहाँ पे ये सीन एक्शन हो रहा है in in a London suburb. Suburb मतलब जो लंदन मेन सिटी एरिया है उससे थोड़ा दूर, ठीक है, सबर्ब। टाइम है द प्रेजेंट। सीन देख लेते हैं कैसा सीन है वहाँ पे। लिखा है कि the living room of the Pearson family, Pearson family का मिसेस एनी पियर्सन का जो घर है उसका लिविंग रूम में ये सीन हो रहा है। आफ्टरनून का समय है, कंफर्टेबली फर्निश्ड है, सोफा चेयर अच्छे से लगा हुआ है, गद्दी वगैरह है। Much lived in living, much lived in room है in a small suburban semi detached villa. Much lived in room का मतलब होता है इस रूम को काफ़ी इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, अच्छे से।
और इसके जो सामान है वो थोड़े पुराने हो गए, लेकिन अभी भी काफ़ी कंफर्टेबल है। In a small suburban semi detached villa. Semi detached villa क्या होता है कि आ, दो घर जो है वो चिपके हुए होंगे और एक वॉल शेयर कर रहे होंगे, मतलब ये एक घर हो गया, ये एक विला हो गया और ये एक विला हो गया, दोनों ये कॉमन वॉल शेयर कर रहे हैं, ठीक है। इस वॉल के इस तरफ एक जन का घर, इस वॉल के इस तरफ दूसरे जन का घर, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं सेमी डिटैच्ड विला, ठीक है। तो ऐसा ही घर है, इसमें से एक है मिसेस पियर्सन का घर। If necessary only one door need be used, but it is better with two, one up left leading to the front door and the stairs, the other in the right wall leading to the kitchen and back door. तो देखिए यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो आप आ, बोल सकते हैं कि नीड बी यूज्ड, मतलब ये एक प्ले है, तो यहाँ पे जो हमारे राइटर है वो कोई भी अगर ये सीन को, इस प्ले को परफॉर्म करना चाहता है तो राइटर यहाँ पे क्या दे रहे हैं, फ्लेक्सिबिलिटी दे रहे हैं कि आप चाहे तो ऐसा ऐसा चीज़ ले सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है, बोला गया है कि आ, ये जो लिविंग रूम है इसमें दो दरवाजे हैं, एक लेफ्ट की तरफ और एक राइट की तरफ। तो यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं कि एक ही दरवाज़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप दो दरवाज़ा इस्तेमाल करें जब वो यहाँ सीन को प्ले कर रहे हो तो दो दरवाज़ा दिखाए सीन स्टेज पे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो जो लेफ्ट दरवाज़ा है उससे आप फ्रंट डोर और सीढ़ियों की तरफ जा सकते हैं, और जो राइट में दरवाज़ा है इससे आप किचन की तरफ और बैक डोर की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखने का जरूरत नहीं है, सिर्फ समझ के छोड़ दीजिए। There can be a muslin covered window in the left wall and possibly one in the right wall. अब राइटर बोल रहे हैं कि जो लेफ्ट वॉल में जो विंडो है वहाँ पे आप चाहे तो मुस्लिन कवर्ड विंडो लगा सकते हैं, ठीक है, और राइट वॉल में भी हो सके तो एक लगा लीजिएगा, कोई कंपलसरी नहीं है, इतना फ्लेक्सिबिलिटी राइटर दे रहे हैं, ठीक है, अगर आप ये प्ले कहीं परफॉर्म करना चाहते हैं तो। The fireplace is assumed to be in the fourth wall, तो चौथा वॉल बच गया, उसमें फायर प्लेस होगा। There is a settee up right, settee आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसको सेटी बोलते हैं, ठीक है। राइट में सेटी है, फिर आर्म चेयर है डाउन लेफ्ट डाउन एंड एक राइट में भी है, ठीक है। एक स्मॉल टेबल है with two chairs on either side of it stands at the centre. ये सबसे मेन है, उतना ऊपर का तो इंपॉर्टेंट नहीं था, ये लाइन आप याद रखिएगा। सीन कुछ ऐसा है कि एक छोटा सा टेबल है और टेबल के दोनों साइड दो चेयर लगे हुए हैं सेंटर में, ठीक है। चलिए, When the curtain rises it is an afternoon in early autumn. Autumn समझते हैं सितंबर अक्टूबर का महीना होता है, तो अर्ली ऑटम है तो अर्ली सितंबर का टाइम है, ठीक है। दोपहर का समय है, जब पर्दा उठता है तो ऐसा दिखता है। Stage can be well lit, आप चाहे तो स्टेज को अच्छे से रोशनी कर सकते हैं। Mrs Pearson at right, Mrs Fitzgerald at left. तो सीन में अभी दो जन दिखेंगे, एक है मिसेस पियर्सन और दूसरी है मिसेस फिट्जराल्ड। याद है ऊपर में जो हमने कैरेक्टर्स पढ़े थे, मिसेस एनी पियर्सन ये हो गए और मिसेस फिट्जराल्ड ये है, पड़ोसन है जो कि एक फॉर्च्यून टेलर भी है, ठीक है।
राइट में है पियर्सन, लेफ्ट में है Fitzgerald, sitting opposite each other at the small table, ठीक है। On which are two tea cups and saucers and the cards with which Mrs Fitzgerald has been telling Mrs Pearson's fortune. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टेबल है, यहाँ पे कप है, ये सॉसर रखा हुआ है और ये है मिसेस फिट्जराल्ड, ठीक है, लेफ्ट में, और राइट में है मिसेस एनी पियर्सन, शॉर्ट में मिसेस पियर्सन, ठीक है। और कुछ कार्ड्स भी है यहाँ पे, कार्ड्स हमें दिख नहीं रहा है यहाँ पे, हो सकता है इनके उस हाथ में कार्ड हो, तो वो कार्ड का इस्तेमाल करके ये मिसेस फिट्जराल्ड जो है मिसेस पियर्सन की फ्यूचर बता रही है, ठीक है, फॉर्चून बता रही है। Mrs Pearson is a pleasant but worried looking woman in her forties. Mrs Pearson का यहाँ पे फीचर बताया गया है, याद रखिएगा। प्लीजेंट मतलब शांत स्वभाव की है, सबसे अच्छे से बात करती है, खुश रहती है, ठीक है। लेकिन बट वरीड लुकिंग वुमेन, लेकिन उनके चेहरे पर हमेशा एक टेंशन रहता है, हड़बड़ाहट सा रहता है कि अरे घर वाले कुछ मांग लिए तो किसको क्या ज़रूरत है, सबका ज़रूरत पूरा करने में इनके चेहरे पर एक चिंता सा दिखता है, ठीक है। इन हर फोर्टीज़, और इनका जो एज है वो फोर्टीज़ है, यानी फोर्टी से लेकर फोर्टी नाइन के बीच में होगा इनका एज, ठीक है। आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, ये थोड़ा वरी में दिख रही है, ठीक है। फिर आगे, Mrs Fitzgerald is older, heavier and a strong and sinister personality. इनका फीचर बताया गया, ये थोड़ी उम्रदार है, थोड़ी हैवी है, भारी है, मतलब मोटी है, थोड़ा मजबूत है लेकिन, और सिनिस्टर पर्सनैलिटी, हट्टी कट्टी है, सिनिस्टर मतलब एविल या फिर डेंजरस बोल लीजिए, ठीक है। खतरनाक सा इनका लुक है थोड़ा, ठीक है, पर्सनैलिटी खतरनाक सा है, और वो स्मोक भी करती है, तो इनका आप चेहरा यहाँ से ही पता लगा सकते हैं, थोड़ा देखने में डरावना टाइप है। चलिए, It is very important that these two should should have sharply contrasting voices. तो राइटर हमें बोलते हैं कि अगर आप ये प्ले को कहीं दिखा रहे हैं तो याद रखिएगा कि जो आप ये दो कैरेक्टर चुने ना, मिसेस पियर्सन और मिसेस फिट्जराल्ड की, याद रखिएगा दोनों का जो वॉइसेस में काफ़ी अंतर होना चाहिए। मिसेस पियर्सन का वॉइस आप कैसे दिखाएंगे, हल्का आवाज़ होना चाहिए इनका, फ्लरिड सॉर्ट ऑफ टोन, ठीक है, थोड़ा घबराहट होना चाहिए इनके आवाज़ों में। और वही मिसेस फिट्जराल्ड को अगर आपको दिखाना है तो आपको एक डीप वॉइस, कड़ी कड़क आवाज़ वाला कैरेक्टर को चुनना चाहिए इसके लिए, ठीक है। बाकी और कुछ यहाँ पे काम करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं प्ले को। Mrs Fitzgerald collecting up the cards, अपने हाथ में कार्ड्स कलेक्ट कर रही है और बोलती है and that's all I can tell you, यही मैं तुम्हें बोल सकती हूँ Mrs Pearson. Could be a good fortune, तुम्हारा भविष्य मतलब अच्छा हो सकता है और बुरा भी हो सकता है, ठीक है। जैसा कि हर ज्योतिष बोलता है कि ये भी अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है, वैसे ये भी बोल रही है कि अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है।
सब तुम्हारे पे डिपेंड करता है, ठीक है। Make up your mind and there it is. तुम, तुम ही डिसीजन लो, जैसा डिसीजन लोगी वैसा ही तुम्हारे साथ होगा। मिसेस पियर्सन बोलती है कि हाँ धन्यवाद Mrs Fitzgerald, I am much obliged, I am sure. बोलते हैं कि मतलब आपका काफ़ी शुक्रगुजार हूँ, ठीक है। It's wonderful having a real fortune teller living next door. Mrs Fitzgerald को बोल रही है कि आ, मेरे पड़ोस में ही एक फॉर्च्यून टेलर रहती है और ये काफ़ी बेहतरीन बात है मेरे लिए। Did you learn that out east too? क्या पूछती है फिर कि क्या आपने ये जो फॉर्च्यून टेलिंग है ये चीज़ भी आपने ईस्ट में सीखा, ठीक है। जैसे हम इंडिया में रहते हैं तो हमारे लिए वेस्ट मतलब ये यूरोप आ जाता है, अमेरिका आ जाता है, ठीक है। उसी तरीके से ये लोग यूरोपियन है तो इनके लिए ईस्ट मतलब इंडिया, चाइना ऐसे कंट्रीज़ को रेफर किया गया है, ठीक है। तो पूछती है कि क्या आपने ये फॉर्च्यून टेलिंग भी ईस्ट में सीखा क्या? तो इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है हाँ ऐसा ही है, ठीक है। Twelve years I had of it with my old man rising to be lieutenant quarter master. Quarter master he learn a lot and I learn a lot more. बोलती है कि हाँ बारह साल आई हैड ऑफ इट, बारह साल इन्हें अकेला रहना पड़ा था। इनके हस्बैंड आर्मी में थे, ठीक है, तो काफ़ी ऊंचे पद तक गए थे, तो आर्मी में वो काफ़ी ग्रो किए और मैं घर में रह के काफ़ी ग्रो की, मैंने ये फॉर्च्यून टेलिंग सीख लिया। But will you make up your mind now? अब मिसेस फिट्जराल्ड पॉइंट पे आती है और मिसेस पियर्सन को बोलती है कि क्या आप तुम डिसाइड करोगी मिसेस पियर्सन डियर, ठीक है। Put your foot down, put your foot down मतलब अपने हक के लिए खड़ी हो जाओ। वंस एंड, ये शॉर्ट में ए एन डी है, हर जगह ऐसा, ऐसा आपको मिलेगा। वंस एंड फॉर ऑल, एक बार के लिए अपना हक के लिए लड़ो। And you will be the mistress of your own house and the boss of your own family. एक बार के लिए अपने हक के लिए लड़ो, तुम फिर अपने घर की मिस्ट्रेस होगी और अपने फैमिली की बॉस होगी, ठीक है। इस पे मिसेस पियर्सन स्माइलिंग अपोलोजेटिकली, थोड़ा मतलब शर्माते हुए हंसती है और बोलती है that's easier said than done. ये बोल-, बोलती है कि बोलना आसान है, करना मुश्किल है। इसके अलावा I am fond of them, बोलती है कि मैं अपने फैमिली से काफ़ी प्यार करती हूँ, तो कैसे उन पर हक जमाऊँ, ठीक है। Even if they are so thoughtless and selfish. Mrs Pearson इस बात को लेके अवेयर है कि इनके फैमिली काफ़ी थॉटलेस है, इनके बारे में ज़रा सा भी नहीं सोचते हैं, काफ़ी सेल्फिश है, ठीक है, सब अपने बारे में सोचते हैं। फिर भी मिसेस पियर्सन अपने फैमिली से काफ़ी ज़्यादा प्यार करती है, इसलिए वो किसी को कुछ बोलती नहीं है, अपने हक के लिए खड़ी नहीं होती है, ठीक है। They don't mean to be, इतना बोली रही होती है कि डॉट डॉट डॉट, इतना पे मिसेस फिट्जराल्ड इंटरप्ट करती है और बोलती है मे बी नॉट, बोलता है कि हाँ मिसेस पियर्सन यहाँ पे बोलने जा रही थी कि उनका करने का ऐसा मतलब नहीं होता है कि वो मुझे हर्ट करना चाहते हैं। मिसेस फिट्जराल्ड इस पर बोलती है कि हाँ हो सकता है ऐसा उनका मकसद ना हो, but it would be better for them if they learn to treat you properly, कि उनके लिए ही अच्छा होगा कि अगर वो तुम्हें अच्छे से ट्रीट करे तो, ठीक है।
मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है कि हाँ मुझे भी ऐसा लगता है एक तरीके से, ये तो अच्छा ही होगा। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है no doubt about it at all, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, अच्छा ही होगा अगर वो तुम्हें अच्छे से ट्रीट करेंगे तो। Who is the better for being spoiled, क्या लगता है तुम्हें स्पॉइल्ड बिगड़ना किसके लिए अच्छा है? ग्रोन मैन यानी तुम्हारे पति के लिए अच्छा है, तुम्हारे बेटे के लिए अच्छा है, या फिर तुम्हारी बेटी के लिए अच्छा है? बिगड़ स्पॉइल होना किसके लिए अच्छा है? ये किसी के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। तुम ये सोचती हो कि तुम इतना नम्र भाव से सबको ट्रीट करती हो, सबको तुम्हें मिसयूज़ करता है, ठीक है, तुम सबके पीछे पीछे दौड़ते रहती हो सभी समय, उनके ऑर्डर्स को लेती हो, जैसे कि तुम इस घर की नौकरानी हो, ठीक है, इन द हाउस, तुम हमेशा घर में रहती हो, हर रात कहीं घूमने नहीं जाती हो, जबकि वे लोग तुम्हारे पति और बेटे और बेटी ये सभी लोग बाहर अच्छे से इंजॉय करते हैं। तो ऐसा करने से, ठीक है, किसका भलाई हो रहा है? तुम ही बोलो, क्या तुम्हारे पति अच्छा ग्रो कर रहे हैं, तुम्हारा बेटा अच्छा ग्रो कर रहा है, फिर तुम्हारी बेटी अच्छी हो रही है, किसका भला हो रहा है इससे? Never in all your life, लेकिन कभी किसी का भला नहीं होगा ये सबसे, ठीक है। It's the ruin of them as well as you, ऐसे करने से वो लोग भी बिगड़ रहे हैं और साथ ही साथ तुम भी बिगड़ रही हो, ठीक है। Husband, sons, daughter should be taking notice of wives and mothers. यहाँ पे मिसेस फिट्जराल्ड इन तीनों का ड्यूटी बताते हुए बोलती है कि पति को, बेटे को और बेटियों को अपने पत्नियों और अपने माँ का ख्याल रखना चाहिए, ठीक है। नॉट गिविंग देम ऑर्डर्स, ना कि उन्हें ऑर्डर देना चाहिए और उन्हें एक धूल की तरह, डर्ट की तरह ट्रीट करना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। And don't tell me you don't know what I mean, और तुम मुझे ये मत कहना कि तुम, तुम्हें मालूम नहीं है मैं क्या बोल रही हूँ, ठीक है। For I know more than you have told me, मुझे वो भी बात पता है जो तुमने मुझे नहीं बताया है, ठीक है। मतलब मिसेस पियर्सन जो है वो किस दुख से गुजर रही है ये सारा बात मिसेस फिट्जराल्ड को मालूम है, ठीक है। अब इस पर मिसेस पियर्सन डूबियसली मतलब डाउटफुल्ली बोलती है कि I keep dropping a hint, बोलती है कि मैं हल्का हल्का अंदेशा देती हूँ उन्हें, ठीक है। तो मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि हिंट, क्या तुम हिंट दे रही हो, ठीक है, तुम्हारे फैमिली को हिंट से ज़्यादा चाहिए मिसेस पियर्सन, ऐसा बोलती है वो। इस पर पियर्सन बोलती है फिर डूबियसली डाउट करते हुए, मतलब उतना श्योरली नहीं बोलती है, बोलती है कि आई सपोज इट इज़, हाँ ऐसा आप सही बोल रहे हैं कि मेरे फैमिली को सिर्फ हिंट देने से ये लोग नहीं समझेंगे, but I do hate and any unpleasantness. इस पर फिर आगे मिसेस पियर्सन बोलती है कि लेकिन मुझे घर में किसी तरह का झगड़ा नहीं चाहिए, ठीक है। And it's so hard to know where to start, और मुझे ये भी मालूम नहीं है कि मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ, कैसे अपने हक के लिए खड़ी हूँ, ठीक है। I keep making up my mind to have it out with them but somehow I don't know how to begin. मैं कई बार डिसाइड कर चुकी हूँ कि मैं उनसे इस बारे में बात करूँगी कि मुझे अच्छे से ट्रीट करो, लेकिन आ, मुझे मालूम नहीं चलता है कि मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ इस बात को, ठीक है।
और इतना बोलते बोलते वो घड़ी पर नज़र डालती है और बोलती है कि ओ गुड ग्रेशियस। देखिए अब यहाँ पे इनका सही नेचर दिख रहा है। घड़ी देखते ही वो घबरा जाती है कि हे भगवान, टाइम को देखो कितना बच गया ये, नथिंग रेडी, अभी तक कुछ रेडी नहीं हुआ है, वो लोग किसी भी मिनट आ सकते हैं यहाँ पे। And probably all in a hurry to go out again, और वो सभी लोग फिर हड़बड़ी में होंगे कि फिर उन्हें बाहर जाना है। तो घड़ी देख के ही वो तुरंत अपने ओरिजिनल रोल में आ जाती है और बोलती है कि मुझे सबके लिए रेडी करना है, ठीक है कुछ। चलिए, तो as she is about to rise, जैसे ही वो टेबल से उठने वाली होती है चेयर से, तो मिसेस पियर्सन, मिसेस फिजराल्ड बोलती है, रीचेस, सॉरी बोलती नहीं है, वो कुछ करती है, reaches out across the table and pulls her down. वो उठ के मिसेस फिजराल्ड, मिसेस पियर्सन का हाथ पकड़ के वापस चेयर में बैठा देती है कि बैठो, कहीं जाने का जरूरत नहीं है। मिसेस फिजराल्ड बोलती है कि let them wait and look after themselves for once, बोले कि एक बार के लिए ही उन्हें इंतजार करवाओ और उन्हें अपना ज़रूरत खुद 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 पूरा करने दो, ठीक है। This is where your foot goes down, यहीं से तुम स्टार्ट कर सकती हो और यहीं से तुम अपने हक के लिए खड़ी हो सकती हो, अभी स्टार्ट करो ये चीज़। इतना बोल के she lights a cigarette from the one she has just finished, एक सिगरेट वो ख़त्म की थी उसी से दूसरा वो जला लेती है। मिसेस पियर्सन शर्माते हुए बोलती है कि Mrs Fitzgerald, I know you mean well, बोलती है कि मुझे मालूम है कि आप मेरे लिए अच्छा ही चाहती हो, in fact I agree with you, ठीक है, बट आई जस्ट कांट, लेकिन मुझसे नहीं होगा ये सब। It's no use you trying to make me, like कि कोई फ़ायदा नहीं होगा आप मुझे कितना भी मना लीजिए, अगर हम आपको प्रॉमिस भी कर देना कि हम घर में आप अच्छे से अपने हक के लिए लड़ेंगे, तो मुझे तब भी मालूम है कि मैं तभी भी अपने प्रॉमिस को फुलफिल नहीं कर पाऊँगी, ठीक है। मतलब मिसेस पियर्सन ये अब अब अंदर से पूरा पूरी ये मान चुकी है कि वो अपने हक के लिए कभी खड़ी नहीं हो सकती है, ठीक है। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि then let me do it, तो ठीक है तुम नहीं कर सकती हो तो मुझे करने दो। मिसेस पियर्सन फ्लस्टर्ड मतलब कंफ्यूज नर्वस होकर बोलती है कि ओ no thank you very much, बोले कि आप कैसे करेंगी, बहुत बहुत धन्यवाद Mrs Fitzgerald, but that wouldn't do at all, like कि आपका कुछ भी करना मेरे घर में तो अच्छा नहीं होगा। It couldn't possibly be somebody else, they would resent it at once and wouldn't listen. कोई और आगे कोई कुछ बोलेगा मेरे बारे में तो वो तुरंत ही इस बात से नाराज़ हो जाएंगे और सुनेंगे ही नहीं इस बात को। And really I couldn't blame them, और इसमें उनका भी कोई दोष नहीं है, मैं उनको दोषी नहीं ठहरा सकती हूँ। I know I ought to do it but you see how it is, लेकिन मैं जानती हूँ मुझे ये करना चाहिए आप जो बोल रही हैं, लेकिन आप देख ही रही हैं कि सिचुएशन कैसा है। She looks apologetically across the table smiling rather miserably, और चेहरे पे हल्का मुस्कान है, ठीक है, दुख भरा मुस्कान। मिसेस फिजराल्ड कूलली काफ़ी रिलैक्स होकर बोलती है कि you haven't got the idea, मतलब कि आप समझे नहीं मैं क्या बोली। मिसेस फिजराल्ड क्या बोली थी कि मुझे करने दो, मुझे तुम्हारे हक के लिए खड़ा होने दो। इस पर मिसेस पियर्सन सीधे सीधे मना कर देती है। तो मिसेस फिजराल्ड बोलती है कि आप समझे नहीं कि मैं क्या बोल रही हूँ, क्या बोल रही है देखे।
मिसेस पियर्सन बी वाइल्डर्ड कंफ्यूज होकर बोलती है oh I am sorry I thought you asked me to let you do it. Mrs Pearson बोलते कि मुझे तो लगा आप यही बोल रही है ना कि आप मेरे लिए आवाज़ उठाएंगी। मिसेस फिट्जराल्ड बोलते हैं हाँ मैंने यही कहा था, but not as me as you. मैं आवाज़ तो उठाऊंगी लेकिन मैं खुद आवाज़ नहीं उठाऊंगी, मैं तुम्हारी तरह बन के आवाज़ उठाऊंगी। अब यहाँ पे आप भी कंफ्यूज हो रहे होंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इस पे मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि but I don't understand, you couldn't be me, मुझे समझ नहीं आ रहा है आप मेरी तरह कैसे बन सकती है, ठीक है। मिसेस फिट्जराल्ड फिर से कूलली रिलैक्स होकर बोलती है कि वी चेंज प्लेसेस, देखिए हम आपस में प्लेसेस चेंज कर लेते हैं, और रियली बॉडीज़, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि हम बॉडीज़ चेंज कर लेते हैं। मतलब ये है अगर मिसेस फिट्जराल्ड और ये है मिसेस पियर्सन, ठीक है, तो फिट्जराल्ड बोल रही है कि हम बॉडी चेंज कर लेते हैं, इनका जो आत्मा है वो इसमें चला जाएगा और इनका जो कैरेक्टर है वो इसमें आ जाएगा, ठीक है, ऐसा चीज़ मिसेस फिट्जराल्ड बोल रही है। अब क्या ऐसा हो सकता है? तो चूंकि मिसेस फिट्जराल्ड फॉर्च्यून टेलर है, वो ये सब कुछ तंत्र मंत्र सीख के आई हुई है ईस्ट में, ठीक है, तो वो ऐसा कर सकती है, उनके पास ये पावर है, ठीक है। देखिए तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि बट दैट्स इम्पॉसिबल, ऐसा तो असंभव है, कैसे हो सकता है ये। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है how do you know, ever tried it, तुम्हें कैसे मालूम, कभी कोशिश की हो क्या? पियर्सन बोलती है नहीं, कभी नहीं की हो। तो फिट्जराल्ड बोलती है कि कुली आई हैव, मैंने ये कर चु-, मैं ये कर चुकी हूँ पहले, ठीक है, not for some time but it is still out to work, मैंने कुछ दिनों से ये चीज़ नहीं किया है लेकिन ये अभी भी काम करना चाहिए, ज़्यादा देर तक ये स्पेल जो है ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, बट हमारे काम के लिए उतना, मतलब ये जो करेक्टर एक्सचेंज है, ठीक है, बोले कि ज़्यादा देर तक ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा लेकिन उतना देर तक कर जाएगा जब तक हमारा काम निकल जाए, ठीक है। Learn it out east of course, मैंने ये चीज़ भी ईस्ट, ईस्ट में ही सीखा, where they are up to all this tricks, जहाँ पे यही सब ट्रिक्स सिखाए जाते हैं। इतना बोल के she holds her hand out across the table, Mrs Fitzgerald Mrs Pearson के हाथ पकड़ लेती है, अपने मुंह में सिगरेट ली हुई है, ठीक है। Give me your hands dear, बोलते कि तुम्हारा हाथ दो मुझे। मिसेस पियर्सन डुबियसली, फिर काफ़ी डाउटफुल्ली बोलती कि well I don't know is it right, क्या ऐसा करना सही होगा मुझे मालूम नहीं, हिचकिचाते हुए तभी भी अपना हाथ देती है। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि इट्स योर ओनली चांस, यही तुम्हारा आखिरी चांस है, तुम्हारा हाथ दो और एक, एक मिनट के लिए चुप रहो, just don't think about anything, कुछ भी मत सोचो तुम। इतना पे वो उसका, उनका हाथ ले लेती है, हाथों में हाथ पकड़ के बैठी हुई है, ठीक है, टेबल पे। नाउ लुक एट मी, बोलते कि फिर मुझे देखो, आंखों में आंखें डाल के देखो। They stare at each other, फिर दोनों एक दूसरे को देखती है और मिसेस फिट्जराल्ड एक मंत्र बोलती है, अष्टा डम अष्टा डम अष्टा लम डम बोना, ठीक है, ऐसा कुछ मंत्र बोलती है।
अब यहाँ पे और सर जो है वो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ हमें इंडिकेशन दे रही है कि अगर आप ये play को कहीं पे इनैक्ट कर रहे हैं तो उस क्या क्या ध्यान रखना चाहिए। देखिए लिखा है कि this little scene should be acted very carefully, काफ़ी ध्यान से आपको ये सीन परफॉर्म करना है। We are to assume that the personalities exchange their bodies. अब से हम ये एज्यूम करके चलेंगे कि यहाँ पे दोनों अपना बॉडीज चेंज कर चुकी है। अब मिसेस पियर्सन का जो आत्मा है वो मिसेस फिट्जराल्ड में आ चुका है और मिसेस फिट्जराल्ड का आत्मा मिसेस पियर्सन में आ चुका है, ठीक है। After the spell has been spoken, जब ये मंत्र बोला गया, both women still grasping hands go lax. दोनों ही वुमेन जो है अपना हाथ अभी भी पकड़ी हुई है लेकिन दोनों रिलैक्स, बेहोश हो जाती है, ठीक है। As if the life were out of the them, जैसे कि दोनों मर चुकी हो, ऐसा शांत हो जाते हैं दोनों। फिर दोनों ही होश में आते हैं, but with the personality of the other, एक दूसरे का पर्सनैलिटी एक्सचेंज करके होश में आते हैं। Each must try to adopt the voice and mannerisms of the other. अब दोनों को काफ़ी अच्छे से यहाँ पे रोल को प्ले करना है। अब मिसेस पियर्सन जो है वो मिसेस फिट्जराल्ड का रोल परफॉर्म करेंगी और मिसेस फिजरा जो भी है दोनों एक दूसरे का रोल परफॉर्म करेंगे, ठीक है। So now Mrs Pearson is bold and dominating and Mrs Fitzgerald is nervous and fluttering. अब उल्टा हो गया है, देखिए अब मिसेस पियर्सन काफ़ी बोल्ड दिख रही है, काफ़ी डोमिनेटिंग दिख रही है, और वही मिसेस फिट्जराल्ड उल्टा, ये अब नर्वस हो गई है और ये फ्लटर काँप रही है, ठीक है। अब मिसेस पियर्सन बोलती है, मिसेस पियर्सन यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब ये असली में किसका आत्मा बोल रहा है, असली कैरेक्टर कौन है इसमें, मिसेस फिट्जराल्ड है, ठीक है। बोलती है कि देखो what I mean dear, मेरा यही बोलने का मतलब था। सी नोटिसेस द सिगरेट, और मिसेस पियर्सन देखती है कि मिसेस फिट्जराल्ड के मुंह में सिगरेट है, लेकिन सिगरेट तो अब इनको पीना है, समझ रहे। Here you don't want, you don't want that, बोलता है कि वो सिगरेट इधर लाओ, तुम्हें वो नहीं चाहिए। She snatches it and puts it in her own mouth. तो मिसेस पियर्सन मिसेस फिट्जराल्ड के मुंह से सिगरेट निकाल के अपने मुंह में डाल देती है, ठीक है। पफिंग कंटेंटेडली, और काफ़ी सेटिस्फैक्शन के साथ उसको पी रही है, ठीक है। मिसेस फिट्जराल्ड, जिसमें अब मिसेस पियर्सन का आत्मा है, now with Mrs Pearson personality looks down at herself, वो खुद को देखती है और पाती है कि उनका बॉडी पूरा चेंज हो गया है और डर से, डर के मारे एक चिल्ला उठती है, ठीक है। मिसेस फिट्जराल्ड मतलब मिसेस फिट्जराल्ड मतलब समझ रहे हैं, मिसेस पियर्सन या का पर्सनालिटी के साथ वो बोलती है ओ it's happened, मतलब कि अरे ऐसा हो गया। मिसेस पियर्सन बोलती है कि complacently of course it's happened, हाँ हो गया, ठीक है, वेरी नीट और काफ़ी क्लीन तरीके से हुआ है। Don't didn't know I had it in me, बोले कि मुझे विश्वास हो रहा है कि मेरे अंदर अभी भी ये ताकत था, समझे। अब आगे से जहाँ भी ये मिसेस पियर्सन लिखा होगा आप समझ जाइएगा कि असली में ये कौन बोल रहा है, मिसेस फिट्जराल्ड, और कहीं भी मिसेस फिट्जराल्ड लिखा है तो समझ जाइएगा असली में ये कौन बोल रहा है, मिसेस पियर्सन, ठीक है। चलिए, मिसेस फिट्जराल्ड काफ़ी डर के बोलती है कि but whatever shall I do Mrs Fitzgerald, like अब मैं क्या करूँ, जॉर्ज यानी इनके हस्बैंड और चिल्ड्रेन वो मुझे इस तरीके से नहीं देख सकते हैं। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है ग्रिमली कि they aren't going to, that's the point. बोला कि हाँ वो तुम्हें देखेंगे नहीं, यही तो पॉइंट है। They will have to deal with me, उन्हें उन्हें मुझसे डील करना पड़ेगा। Only they won't know it, उन्हें बस ये मालूम नहीं होगा कि मेरे अंदर मतलब हम दोनों का पर्सनालिटी एक्सचेंज हो गया, ये बात उन्हें मालूम नहीं होगा। मिसेस फिट्जराल्ड अभी भी काफ़ी डर के बोलती है but what if we can't change back, it's it would be terrible, अगर हम वापस चेंज नहीं कर पाए तो ये तो और भी बुरा होगा। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि हेयर स्टीडी, बोला कि शांत रहो मिसेस पियर्सन, अगर तुम्हें मेरा ज़िंदगी जीना पड़ा तो वो उतना भी ख़राब नहीं होगा, ठीक है, जैसा तुम अभी ज़िंदगी जी रही हो उससे ज़्यादा ही फन करोगी मेरी तरह जीवन जी के। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है हाँ but I don't want to be anybody else, मुझे दूसरों की तरह ज़िंदगी नहीं जीना है। इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि आप चिंता करना बंद करो, ये चेंज करना ईजी है, हम जब चाहे तब चेंज कर सकते हैं, अपना पर्सनैलिटी वापस एक्सचेंज कर सकते हैं। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है वेल do it now, तो ठीक है अभी आप चेंज कर दो, ठीक है। इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि नॉट लाइकली, नहीं अभी नहीं, I have got to deal with your family first, पहले मैं तुम्हारे फैमिली से डील करूँगी, यही तो आइडिया था, है कि नहीं। Didn't know how to begin with them you said, तुम ही बोल रही थी कि तुम्हें स्टार्ट करने नहीं आ रहा है, ठीक है, well I will show you, मतलब देखो मैं तुम्हें दिखाती हूँ करके। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है but what am I going to do, अब मैं क्या करूँ। मिसेस पियर्सन बोलती है कि तुम मेरे घर चले जाओ थोड़ी देर के लिए, वहाँ पे कोई नहीं है, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ पे आना, पॉप बैक, ठीक है, और देखना see how we are doing, ठीक है, you ought to enjoy, तुम्हें देख के काफ़ी मज़ा आएगा, better get off now before one of them comes, जल्दी से जाओ इससे पहले कि कोई आ जाए। मिसेस फिट्जराल्ड नर्वसली राइजिंग बोलती है कि हाँ yes I suppose that's best, यही अच्छा रहेगा, मैं आपके घर चली जाती हूँ, आप श्योर है ना कि यहाँ पे सब आप संभाल लेंगी, यहाँ पे सब ठीक रहेगा। मिसेस पियर्सन चकिंगली मतलब चुपके से हंस रही है और हंसते हुए बोलती है इट वुड बी वंडरफुल, यहाँ पे काफ़ी अच्छा होगा, now off you go dear, लेकिन अभी तुम जाओ। Mrs Fitzgerald crosses and hurries out through the door right, right door से मिसेस फिट्जराल्ड निकल जाती है। मिसेस फिट्जराल्ड यानी इसमें मिसेस पियर्सन का जो आत्मा है वो निकल जाती है, ठीक है। Left to herself Mrs Pearson smokes away, और अब इस सीन में कौन है, मिसेस पियर्सन है और वो स्मोकिंग कर रही है, ठीक है। मिसेस पियर्सन यानी इसके अंदर किसका आत्मा है, मिसेस फिट्जराल्ड का, ठीक है। Lighting another cigarette and begins laying out the cards for patients on the table, table पे कार्ड्स बिखेरती है और अभी भी स्मोक किए जा रही है। आफ्टर अ फ्यू मोमेंट्स, कुछ देर बाद Doris Pearson comes bursting in left, left से डॉरिस पियर्सन आती है, बर्स्टिंग मतलब काफ़ी तेज़ी से आती है, ठीक है। She is a pretty girl, सुंदर लड़की है ये, इन हर अर्ली ट्वेंटीज़, ट्वेंटीज़ समझ गए, ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी नाइन तक, और भी अर्ली ट्वेंटीज़ है मतलब twenty, twenty one, twenty two, twenty three, इसके आसपास एज होगा, ठीक है। तो सुंदर लड़की है, उम्र भी ऐसा है। Who would be pleasant enough if she had not been spoiled, अगर ये बिगड़ी नहीं होती तो ये और भी अच्छी होती, ठीक है।
चलिए आते ही डॉरिस, डॉरिस समझ गए डॉरिस पियर्सन कौन है, इनकी बेटी है, मिसेस पियर्सन की बेटी। Before she has taken anything in, इससे पहले कि डॉरिस कुछ समझे वो आते ही बोलती है कि mum you will have to iron my yellow silk, आपको मेरा येलो सिल्क जो कपड़ा है उसको आयरन करना पड़ेगा, मुझे रात को वही पहनना है। अब इसके बाद वो देखती है, अपनी माँ को देखती है और देख के काफ़ी अस्टाउंडेड यानी ग्रेटली सरप्राइज या फिर शॉक हो जाती है। क्यों, ऐसा क्या दिख गया उसे? वो देखती है कि व्हाट आर यू डूइंग, आप ये क्या कर रही है माँ। शी मूव्स डाउन लेफ्ट और लेफ्ट सेंटर, इतना बोल के वो सेंटर की तरफ आती है, सेंटर में जहाँ पे टेबल पे चेयर पे, अ, मिसेस पियर्सन बैठी हुई है वहाँ पे आती है। लेकिन माँ आप ये क्या कर रही है? तो पता है आपको वो क्या देख ली होगी, वो देखी होगी कि वो स्मोक कर रही है। मिसेस पियर्सन तो स्मोक नहीं करती है, लेकिन वो उनकी बेटी दिख रही है कि ये स्मोक कर रही है। अब किसे पता, इनको थोड़ी पता है कि असली में वो मिसेस पियर्सन थोड़ी है, वो तो मिसेस फिट्जराल्ड है, ठीक है। तो Mrs Pearson uses her ordinary voice but her manner is not fluttering and apologetic but cool and incisive. अब मिसेस पियर्सन अपना उसी आवाज़, ओरिजिनल आवाज़ में बात कर रही है, पर्सनैलिटी चेंज हुआ है, आवाज़ तो चेंज नहीं होगा, तो वॉइस वही है, लेकिन अंतर यह आ गया है कि अब वो उस वॉइस में कोई फ्लटरिंग, कपकपाहट या फिर अपोलोजेटिक, एक माफ़ी वाला टोन नहीं है उस आवाज़ में, ठीक है। आवाज़ काफ़ी कूल और इंसिसिव, मतलब क्लियर है, कॉन्फिडेंट आवाज़ है, ठीक है। मिसेस पियर्सन बोलती है कि नॉट इवन लुकिंग अप, अपनी बेटी की तरफ देखती भी नहीं है और बोलती है कि what do you think I am doing, white washing the ceiling, तुम्हें क्या दिख रहा है, मैं क्या कर रही हूँ, मैं घर को कलर कर रही हूँ क्या? डॉरिस स्टिल अस्टाउंडेड, अभी भी वो काफ़ी शॉक्ड है, सरप्राइज है, बोलती है कि बट यू आर स्मोकिंग, आप तो स्मोक कर रही है। पियर्सन बोलती है दैट्स राइट, हाँ तुमने सही कहा, इसके खिलाफ कोई कानून तो नहीं है, है कि नहीं? डॉरिस बोलती है I thought you didn't smoke, मुझे तो लगा था आप स्मोक नहीं करती है। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि देन यू थॉट रॉन्ग, तुमने गलत सोचा था। डॉरिस बोलती है are we having tea in the kitchen, क्या हम चाय किचन में बैठ के पियेंगे क्योंकि आप लिविंग रूम में तो स्मोक कर रही हैं। मिसेस पियर्सन बोलती है कि have it where you like, मतलब कि जहाँ तुम्हें पसंद है वहाँ पी लो चाय। डॉरिस बोलती है एंग्रीली, काफ़ी गुस्सा होकर बोलती है कि do you mean it isn't ready, चाय अभी तक रेडी नहीं है क्या, आप ये बोल रही है? मिसेस पियर्सन बोलती है योर्स इजंट, तुम्हारा रेडी नहीं है। I have had all I want, मुझे जितना चाहिए था मैंने तो पी लिया चाय बना के। Might go out later and get a square meal at the Clarendon, ठीक है, क्लैरेंडन होता है कि मैंने, मुझे जितना ज़रूरत था चाय का वो तो मैंने पी लिया, और हो सकता है मैं थोड़ी देर बाद बाहर जाऊं और एक स्क्वायर मील, स्क्वायर मील का मतलब होता है सब्सटेंशियल एंड सेटिस्फाइंग मील, अच्छा मतलब संतुष्ट वाला खाना खाना, ठीक है, जिसमें सभी न्यूट्रिएंट्स हो, ऐसा खाना खा के आऊँगी, ठीक है, यहाँ पे जाके।
तो Doris hardly believing her ears, who might, Doris अपने कानों पे विश्वास नहीं करती है, तो बोलते हैं कि कौन बाहर जाएगा, यहाँ पे बोलते हैं ना माइट गो, हो सकता है मैं बाहर जाऊँ, तो बोलता है कौन हो सकता है बाहर जाएगा। तो मिसेस पियर्सन बोलती है कि आई माइट, मैं बाहर जा सकती हूँ। Who do you think, तुम किसके बारे में सोची। डोरिस स्टेयरिंग एट हर, अपनी माँ को देखे जा रही है, बोलती है कि mom what's the matter with you, क्या बात है आज। मिसेस पियर्सन बोलती है don't be silly, don't be silly मतलब बेवकूफ़, बेवकूफ़ की तरह बात मत करो। इस पर डोरिस काफ़ी गुस्सा हो जाती है, इनडिग्नेंटली मतलब शोइंग एंगर, गुस्सा दिखाते हुए बोलती है कि मैं सिली नहीं बन रही हूँ, I must say it's a bit much when I have been working hard all day, लेकिन मुझे ये कहना पड़ रहा है कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है अब घर में, मैं दिन भर बाहर काम करती हूँ और आपको इतना तक फिक्र नहीं है कि आप मेरे लिए चाय बना दें, ठीक है। Did you hear what I said about my yellow silk, आपने क्या वो सुना जो मैंने आपको पहले कहा था, आपको मेरा येलो सिल्क को क्या करना है, आपने वो बात सुना कि नहीं सुना। मिसेस पियर्सन इसे बोलते हैं कि नहीं मैंने नहीं सुना। Don't you like that, like it now, I never did, मतलब क्या वो तुम्हें, क्या ये जो ड्रेस है येलो सिल्क ये तुम्हें पसंद नहीं है, मुझे तो पहले से पसंद नहीं था। तो इस पर डोरिस बोलती है इंडिग्नेंटली, फिर से काफ़ी गुस्सा होकर बोलती है कि of course I like it, मुझे पसंद है ये yellow silk dress, and I am going to wear it tonight, और मुझे, मैं यही रात को पहन, पहनूंगी, so I want it iron, इसलिए मुझे ये ड्रेस आयरन करके चाहिए। मिसेस पियर्सन बोलते हैं वांट इट आयरन, तुम्हें आयरन होके चाहिए। What do you think it's going to do, iron itself, तो क्या वो ड्रेस कपड़ा क्या खुद में खुद आयरन हो जाएगा क्या, कैसे तुम्हें आयरन करके मिलेगा, तुम्हें आयरन करना पड़ेगा ना अगर तुम्हें चाहिए तो। इस पर डोरिस बोलते हैं no you are going to iron it for me, आप मेरे लिए आयरन करके देंगी, यू ऑलवेज डू, आप हमेशा करती है मेरे कपड़े को आयरन। इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है well this time I don't, इस बार मैं नहीं करूँगी आयरन, ठीक है। And don't talk rubbish about working hard, और तुम ये आलतू फालतू बात मत करो कि तुम बहुत ज़्यादा मेहनत करती हो, मुझे अच्छे से पता है तुम क्या करती हो Doris Pearson. I put in twice the hours you do, तो मैं तुम्हारे से दो गुना टाइम मेहनत करती हूँ और मुझे तो कोई तनख्वाह भी नहीं मिलता है, वेजेस भी नहीं मिलता है, और ना ही कोई थैंक यू बोलता है मुझे आके, ठीक है। फिर इतना बोल के वो बोलती है कि क्यों तुम पहनने वाली हो ये येलो सिल्क ड्रेस, ठीक है, क्यों पूछती है वो, क्यों आज तक कभी नहीं पूछा गया था इनसे, इनकी बेटी से, ठीक है, कि क्यों वो काम, कोई काम कर रही है। आज मिसेस पियर्सन पूछती है कि क्यों तुम ये ड्रेस पहनने वाली हो, कहाँ जा रही हो तुम। तो इस पर डोरिस सल्कली, सल्कली का मतलब होता है बैड मूड, सल्कली, ठीक है, काफ़ी नाराज़ होकर बोलती है कि आउट विथ चार्ली स्पेंस, मैं चार्ली स्पेंस के साथ बाहर जा रही हूँ, ठीक है, हो सकता है डोरिस का बॉयफ्रेंड हो। मिसेस पियर्सन बोलती है कि क्यों, कहाँ, आ, क्यों जा रही हो इसके साथ बाहर।
अब ये इतना क्यों पूछ रही है, इस पर डॉरिस काफ़ी चिढ़ जाती है और बोलते हैं कि क्यों क्यों, ठीक है, what's the matter with you, क्या बात है आपके साथ आज, मैं क्यों ना जाऊँ चार्ली स्पेंस के साथ, ठीक है। If he ask me, उसने मुझे कहा है कि मेरे साथ बाहर चलो और मैं जाना चाहती हूँ तो मैं क्यों ना जाऊँ। एनी ऑब्जेक्शन, कोई ऐतराज़ है? Go on, you might as well tell me, ये भी आप बोल दीजिए कोई ऐतराज़ है तो। इस पे मिसेस पियर्सन सीवियरली, काफ़ी ये भी नाराज़ होकर बोलती है कि can't you find anybody better, क्या तुम्हें इससे अच्छा लड़का नहीं मिला क्या? मैं तो चार्ली स्पेंस के साथ मरना भी पसंद नहीं करूँगी, ठीक है। Buck teeth and half witted, ये किसी भी इंसान को इंसल्ट करने का तरीका होता है। तो एनी मिसेस पियर्सन जो है चार्ली स्पेंस को कैसा बताती है, बक टीथ, मतलब कि इसका दांत निकला हुआ है और हाफ विट, बुद्धि भी मंद बुद्धि है ये, तो ऐसे लड़के से कौन प्यार करेगा, ठीक है, मैं तो इसके साथ मरना भी पसंद ना करूँ। डॉरिस बोलते हैं कि ही इजंट, वो ऐसा नहीं है। मिसेस पियर्सन बोलती है कि when I was your age I would have found somebody better than Charlie Spence. बोलते कि अगर आ, मैं तुम्हारी एज की होती ना तो मैं चार्ली स्पेंस से बढ़िया, मतलब अच्छा लड़का को ढूंढती, ठीक है। और given myself up as a bad job, या फिर मैं हार मान लेती, चार्ली स्पेंस के साथ तो कभी नहीं जाती, ठीक है। डॉरिस और नियरली इन टीयर्स, इस पे वो रो पड़ती है, मतलब आंसू निकलने वाला होता है कि ओ शट अप, वो बोलते हैं कि अब चुप हो जाओ, अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है। इतना बोल के डोरिस रन्स आउट लेफ्ट, दौड़ के लेफ्ट की तरफ से निकल जाती है। मिसेस पियर्सन चकल्स, फिर से वो चुपके से मुस्कुराती है and begins putting the cards together, फिर से अपने कार्ड्स को अरेंज करती है। After a moment Cyril Pearson enters left. अब सिरिल पियर्सन आता है सीन में, पता है ये कौन है? ये डोरिस का भाई यानी मिसेस पियर्सन का बेटा है, ठीक है। He is the masculine counterpart of Doris. अंतर सिर्फ यही है डोरिस और सिरिल में कि सिरिल बस मेल है, ठीक है, बाकी करेक्ट चाल स्वभाव में एकदम डोरिस की तरह है, ठीक है। चलिए सिरिल आता है काफ़ी ब्रिस्कली, काफ़ी तेज़ी से आता है, बोलते हैं कि हेलो मम, टी रेडी, चाय रेडी है क्या? मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि नहीं, रेडी नहीं है। Cyril moving to the table annoyed, table की तरफ आता है काफ़ी गुस्से से, बोलता है कि क्यों रेडी नहीं है? मिसेस पियर्सन आराम से जवाब देती है आई कुडंट बॉदर, मुझे मुझे ध्यान नहीं रहा, ठीक है। सिरिल बोलती है कि फीलिंग ऑफ कलर और समथिंग, फीलिंग ऑफ कलर का मतलब क्या तबीयत ख़राब है या फिर कुछ और बात है? मिसेस पियर्सन बोलती है कि never felt better in my life, बोलते कि इससे अच्छा मेरा तबीयत कभी लाइफ में नहीं हुआ। सिरिल काफ़ी एग्रेसिव होकर बोलता है कि व्हाट्स द आइडिया देन, फिर बात क्या है? पियर्सन बोलती है कि जस्ट अ चेंज, बस एक चेंज है, बदलाव है, आज मुझे मन नहीं किया, मैंने चाय नहीं बनाया। सिरिल बोलते बोलता है ब्रिस्कली, काफ़ी तेज़ी से बोलता है कि well snap out of it, बोलते हैं कि माँ ये सबसे निकलो माँ एंड गेट क्रैकिंग, देखिए जल्दी से काम पे लग जाओ, हैवंट टू मच टाइम, ज़रा टाइम नहीं है मेरे पास।
Cyril is about to go when Mrs Pearson voice checks him. Cyril ये बोल के जाने ही वाला होता है कि मिसेस पियर्सन कुछ बोलती है, देखिए I have plenty of time, तुम्हारे पास टाइम नहीं है लेकिन मेरे पास तो काफ़ी समय है। सिरिल बोलता है yes I but I haven't, हाँ आपके पास होगा, मेरे पास टाइम नहीं है। Got a busy night tonight, आज का रात काफ़ी बिजी है। और लेफ्ट की तरफ जाते हुए फिर बोलता है कि did you put my things out, क्या तुमने आपने मेरा सामान निकाल दिया? मिसेस पियर्सन बोलती है coolly can't remember but I doubt it, मुझे याद नहीं है मैंने तुम्हारा सामान निकाला कि नहीं, लेकिन मुझे शक है शायद मैंने नहीं निकाला, ठीक है। सिरिल फिर से टेबल की तरफ आता है प्रोटेस्टिंग करते हुए, लेकिन now look when I asked you this morning you promised, मैंने आपसे जब मैंने सुबह पूछा तो आपने प्रॉमिस किया था कि आप निकाल देंगी, सजा देंगी। You said you would have to look through them first in case they, uh, there was any mending. आपने कहा था सुबह में कि आप पहले उन सब सामानों को देखेंगी, फिर देखेंगे कि किसी को कुछ मेंडिंग, कुछ रिपेयर करने का ज़रूरत तो नहीं है, ठीक है, ऐसा आपने सुबह कहा था। मिसेस पियर्सन बोलती है कि yes well now I have decided I don't like mending. देखिए हाँ बट अब मैं डिसाइड कर चुकी हूँ कि मुझे रिपेयर करना पसंद नहीं है। सिरिल बोलता है कि ये काफ़ी अच्छा तरीका है बात करने का, क्या होगा अगर घर में सभी लोग ऐसे तरीके से बात करें कि मुझे ये पसंद नहीं, मैं ये काम नहीं करूँगा, जब घर में सभी ऐसे ही बात करेंगे तब क्या होगा? मिसेस पियर्सन बोलती है इस पे कि you all do talk like that, आप तुम सब लोग ऐसे ही बात करते ही हो। If there is something at home you don't want to do you don't do it, अगर घर में कोई ऐसा काम आ जाए जो तुम्हें नहीं करना है तो तुम सब लोग नहीं करते हो। इफ़ अगर तुम्हारे बाहर के काम में कुछ ऐसा काम आ जाए तो तुम लोग यूनियन को ले आते हो, ठीक है, प्रोटेस्ट करने के लिए, वो काम तुम लोग नहीं करते हो। Now all that's happened is that I have joined the movement, अब सिर्फ इतना ही हुआ है कि मैंने भी ये मूवमेंट को ज्वाइन कर लिया है, मतलब मुझे भी अगर आज से कोई काम पसंद नहीं आएगा तो मैं भी वो काम नहीं करूँगी। ये बात सुनकर सिरिल स्टैगर्ड, मतलब अनस्टेडी, थोड़ा लड़खड़ा जाता है, विश्वास नहीं होता है कि वो क्या सुन रहा है, ठीक है। देखिए मुझे ये समझ नहीं आ रहा है मॉम, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है, तुम क्या बोल रही हो? इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है लैकोनिक एंड सिनिस्टर। लैकोनिक मतलब बहुत ही कम शब्द में काफ़ी डीप मीनिंग वाला बात अगर आप बोलते हैं तो आप लैकोनिक है, ठीक है। और सिनिस्टर मतलब एविल, डेंजरस। तो वो काफ़ी लैकोनिक तरीके से और सिनिस्टर तरीके से बोलती है कि चेंजेस, यहाँ पे क्या हो रहा है, चेंजेस हो रहा है, ठीक है, बदलाव हो रहा है, अब से जैसा हो रहा था, अब तक जैसा हो रहा था अब वैसा आगे नहीं होगा। डॉरिस एंटर्स लेफ्ट, अब उस सीन में डॉरिस वापस फिर से आती है। She in the she is in the process of dressing, वो तैयार हो रही है और ऊपर से अभी रैप पहनी हुई है। शी लुक्स पेल, वो काफ़ी पीली पड़ गई है और उसका आँख लाल हो चुका है क्योंकि वो अभी रोई रो के आई हुई है शायद, ठीक है। मिसेस पियर्सन बोलती है कि you look terrible, काफ़ी बुरी दिख रही हो तुम, ठीक है। I wouldn't wear that face even for Charlie Spence, बोला कि मैं तो ऐसा चेहरा लेके चार्ली स्पेंस से भी मिलने ना जाऊँ, ठीक है। इस पर डॉरिस बोलती है moving above the table angrily, वो टेबल के पास आती है और काफ़ी गुस्से से बोलती है oh shut up about Charlie Spence, Charlie Spence के बारे में तो कुछ मत कहिए। And anyhow I am not ready yet, और जो भी बात हो मैं अभी तक तैयार नहीं हुई हूँ, मैं तैयार हो रही हूँ, ठीक है। And if you and if I do look terrible, और अगर मैं इतनी गंदी दिख ही रही हूँ ना तो इसमें भी आपका फॉल्ट है, आपका मिस्टेक है। You made me cry, आपने ही मुझे रुलाया जिससे मेरा चेहरा पेल बढ़ गया और आंखें लाल हो गई। सिरिल इस पे बोलता है क्यूरियस होके कि why, what, what did she do. वो सिरिल डोरिस से पूछता है कि क्यों, क्या किया इसने माँ ने तुम्हारे साथ। डोरिस इस पर बोलती है कि नेवर यू माइंड, बोले तुम्हारे मतलब का नहीं है, तुम छोड़ो। मिसेस पियर्सन बोलती है rising and preparing to move to the kitchen. Mrs Pearson खड़ी होती है और किचन की तरफ जा रही है और जाते हुए पूछती है कि have we any stout left. Stout यानी बियर, ठीक है, बियर का बोतल कोई लेफ्ट बचा हुआ है क्या, मुझे तो याद नहीं आ रहा है। सिरिल बोलता है कि बोतल और टू, एक दो बोतल होगा I think, but you don't want stout now. मुझे नहीं लगता कि अब तुम्हें स्टाउट भी चाहिए, स्मोकिंग भी कर रही हो, स्टाउट भी पियोगी। तो इस पर Mrs Pearson moving left slowly, वो लेफ्ट की तरफ किचन की तरफ जाते हुए बोलती है कि I do, मुझे चाहिए स्टाउट का बोतल, बियर का बोतल, ठीक है। सिरिल बोलता है कि व्हाट फॉर, क्यों चाहिए। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है turning to the door, to drink you clot, बोलते कि पीने के लिए चाहिए स्टाउट, स्टाउट का क्या करूँगी मैं, यू क्लॉट, क्लॉट मतलब मंद बुद्धि, ठीक है, मुझे पीने के लिए चाहिए। इतना बोल के Mrs Pearson exit right, right की तरफ निकल जाती है। इंस्टेंटली सिरिल एंड डोरिस, मतलब इनका मम्मी का जाते ही ये दोनों भाई बहन आर इन अ हडल, एक साथ आते हैं, मतलब एक करीब आते हैं एक दूसरे के, और close together at left centre, एकदम सेंटर में है, रैपिडली विस्परिंग, और दोनों आपस में कुछ फुसफुसाते हैं, ठीक है, कुछ बात कर रहे होते हैं। क्या बात कर रहे हैं देखिए। डोरिस बोलती है कि has she been like that with you too, बोला कि क्या म-, मम्मी ने तुम्हारे साथ भी ऐसा बिहेव किया। सिरिल बोलता है हाँ ना, चा-, चाय रेडी है, कुडंट केयर लेस, ऐसा क्या क्या बोल रही थी। डोरिस बोलती है well I am glad it's both of us, चलो खुशी का बात है कि दोनों को डांट पड़ा है, मुझे तो लगा कि मैंने ही कुछ बड़ा मिस्टेक कर दिया था जिससे माँ मुझसे इतना नाराज़ है। सिरिल इस पर बोलता है कि सो डिड आई, मैं भी यही सोच के डर गया था, but it's her of course, लेकिन चलो गलती हम दोनों का नहीं है, गलती माँ का तरफ से है, ठीक है। डोरिस बोलती है she was smoking and playing cards when I came in, बोलती, बोलती है कि अपने भाई को कि मम्मी स्मोक कर रही थी और कार्ड्स खेल रही थी जब मैं आई, I couldn't believe my eyes, मुझे तो विश्वास नहीं हुआ। सिरिल बोलता है कि जब मैंने उनसे पूछा कि क्या वो ऑफ कलर यानी थोड़ी बीमार है क्या, शी सेड शी वॉजंट, वो बोली कि वो बीमार नहीं है। डोरिस इस पे बोलती है कि well she suddenly all different, पता नहीं अचानक से इतना अलग कैसे हो गई, and that's what made me cry, और इसी वजह से मैं रो पड़ी, ठीक है। ऐसा नहीं था कि उसने, उन्होंने जो मुझे कहा वो मुझे बुरा लगा, but the way she said, जिस, जिस तरीके से उन्होंने कहा, and the way she looked, और जिस तरीके से वो देख, दिख रही थी, उससे मुझे रोना आ गया, ठीक है। सिरिल बोलता है कि हैवंट नोटिस दैट, मैंने तो ये नोटिस नहीं किया, वो तो मुझे वैसे ही दिख रही है जैसा वो पहले दिखती थी। डोरिस बोलती है इस पर कि शी डजेंट टू मी, लेकिन वो मुझे पहले की तरह नहीं दिख रही है।
Do you think she could have hit her head और something you know and got what is it you know, मतलब कि क्या तुम्हें लगता है कि इनका कहीं सिर कहीं पर टकराया है और हो सकता है कुछ ऐसा। इतना पे सिरिल स्टैगर्ड लड़खड़ाते हुए बोलता है कि do you mean she is barmy, barmy मतलब क्रेजी मैड, क्या तुम बोलना चाह रही हो कि मम्मी पगला गई है? डोरिस इस पर बोलती है कि नो यू फैट हेड, अरे मूर्ख नहीं, you know कॉन्क्यूजन मतलब ब्रेन इंजरी, हो सकता है कि उन्हें कुछ ब्रेन इंजरी हुआ हो, शी माइट हैव। इस पर सिरिल बोलता है sounds far fetched, far fetched मतलब डिफिकल्ट टू बिलीव, विश्वास नहीं हो रहा ऐसा कुछ हुआ होगा। डोरिस इस पर बोलती है well she is far fetched, हाँ बदल तो गई है वो, आज तो वो जैसा रूप धारण की हुई है विश्वास तो नहीं हो रहा है अगर तुम मुझसे पूछो तो। इतना बोल के ही वो गिगल हंसना स्टार्ट कर देती है। सिरिल इस पर बोलता है now then what is it, तो क्या है फिर? डोरिस इस पर बोलती है if she is going to like to be like this when dad comes home, she giggles again. बोलता है कि अगर मम्मी ऐसा ही बिहेव करती रही पिताजी के आने तक तब तो पता नहीं क्या ही होगा, बोल के वो हंस पड़ती है। Cyril beginning to gawp, gawp मतलब लाफ लाउडली। सिरिल भी ये बात सुन के काफ़ी जोर जोर से हंसना स्टार्ट कर देता है और बोलता है कि I am staying in for that, मतलब कि मैं ये सीन देखने के लिए आज मैं घर में ही रहूँगा। Two front dress circles for the first house, मतलब ऐसा होता है ना जब कोई फेमस मूवी लगता है तो पहला शो को ही हम देखने जाते हैं और पहला रो में ही टिकट ले लेते हैं तो हमें काफ़ी खुशी होता है। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे बोल रहा है, बोला जा रहा है। ये सीन को देखने के लिए two front dress circle, dress circle का मीनिंग होता है फर्स्ट लेवल ऑफ सीट्स, पहले सीट के पहले रो में मतलब दो फ्रंट रो हमें मिलेगा देखने के लिए ये पहला सीन का, ठीक है। मतलब सीन काफ़ी मनोरंजन होगा, देखते हैं मम्मी पापा का लड़ाई कैसा होता है। इतने पे मिसेस पियर्सन वापस आ जाती है। कहाँ गई थी ये? किचन में गई थी। क्या लेने गई थी? स्टाउट बियर का बोतल लेने गई थी, ठीक है, शायद लेके आई होंगी। ये रहा carrying a bottle of stout, एक बोतल ली हुई है, and a half filled glass, और एक ग्लास भी ली हुई है जिसमें आधा बियर भरा हुआ है। Cyril and Doris try to stop their gawping and giggling, तो दोनों अपना हंसी को रोकते हैं, but they are not quick enough, लेकिन जल्दी वो हंसी को नहीं रोक पाते हैं। मिसेस पियर्सन देख लेती है कि दोनों काफ़ी हंस रहे हैं। Mrs Pearson regards them with contempt, और काफ़ी गुस्से से मिसेस पियर्सन उन्हें बोलती है कि तुम दोनों जो है हमेशा ये बोलते रहते हो कि तुम दोनों ग्रो अप हो गए हो, बड़े हो गए हो, लेकिन क्या तुम दोनों अपने एज के हिसाब से कब बिहेव करना स्टार्ट करोगे, ठीक है, हमेशा जब देखो हंसते रहते हो। She moves to the settee and sit, वो सेटी में जाती है और बैठ जाती है। सिरिल इस पर बोलता है कि कांट we laugh now, तो क्या हम अब हंस भी नहीं सकते हैं? मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है कि येस इफ इट्स फनी, अगर फनी चीज़ है तो हंस सकते हो। गो ऑन टेल मी, चलो मुझे भी बताओ, मुझे भी हंसाओ, I could do with it, मुझे अच्छा लगेगा, बताओ मुझे। डोरिस इस पर बोलती है you know you never understand our jokes, मतलब कि मम्मी तुम्हें पता है तुम कभी भी हमारा जोक्स तो समझती ही नहीं हो मम। तो ये आप सीन में देख सकते हैं, ये है Mrs Pearson with Mrs Fitzgerald personality, settee पे बैठी हुई है। यहाँ पे टेबल है छोटा सा, ये है डोरिस और ये है हमारा सिरिल, ठीक है। तो इस पे मिस पियर्सन बोलती है कि जब तुम पैदा भी नहीं हुई थी ना डोरिस, तब से मैं तुम्हारे जोक्स पे उबासी ले रही हूँ, ठीक है। तो ये काफ़ी भारी इंसल्ट है। डोरिस इस पे बोलती है ऑलमोस्ट टीयरफुल अगेन, फिर से वो रोने वाली होती है, बोलती है कि what's making you talk like this, आप ऐसे क्यों बात कर रही है, ठीक है, हमने क्या किया है। इस पे मिस पियर्सन बोलती है प्रॉम्प्टली उत्तेजित होकर कि नथिंग, तुम यही तो प्रॉब्लम है कि तुमने कुछ किया ही नहीं है, ठीक है, तुम लोगों ने जस्ट आते हो, कोई चीज़ मांगते हो, फिर बाहर चले जाते हो, और फिर जब कहीं और जाने को नहीं होता है तो तब तुम फिर वापस घर आते हो, ठीक है। तो इस पर सिरिल काफ़ी एग्रेसिवली उत्तेजित होकर बोलता है कि look, if you won't get tea ready then I will find something to eat myself, अगर आप चाय नहीं बनाएंगी तो मैं खुद ही कुछ ले लूँगा खाने के लिए। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि हाँ क्यों नहीं, खुद की मदद खुद करो, ठीक है। और इतना बोलते बोलते वो, वो बियर से एक सीप लेती है, ठीक है। सिरिल तुरंत किचन की तरफ चला जाता है, बोलता है कि mind you I think it's a bit thick, बोलता है कि ध्यान रहे कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, ठीक है, मैं सारा दिन काम करता रहता हूँ। डोरिस भी इस पर, अ, सपोर्ट करती है, बोलती है कि हाँ मैं भी सारा दिन काम करती रहती हूँ। तो इस पर मिस पियर्सन काफ़ी शांति से बोलती है एट आवर्स डे, आठ घंटे ही तो काम करते हो। सिरिल बोलता है हाँ आठ घंटा काम करते हो और इसे आप भूलना मत। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि मैंने भी अपना आठ घंटा पूरा कर लिया है, ठीक है, जब तुम लोग आठ घंटा काम करोगे तो मैं भी आठ घंटा ही काम करूँगी। सिरिल इस पर बोलता है कि डैट्स डिफरेंट, आपका आठ घंटा अलग है। डोरिस भी इसको सपोर्ट करती है, ऑफकोर्स इट इज़, हाँ आपका आठ घंटा अलग है। तो इस पर मिस पियर्सन काफ़ी शांति से बोलते हैं कि इट वॉज, ये अलग था, ठीक है, नाउ इट इज़, अब अलग नहीं है, अब तुम्हारा भी आठ घंटा मेरा भी आठ घंटा काम होगा, ठीक है। तो फाइव डेज अ वीक, तो आठ घंटे से कितना हो गया, चालीस घंटा, forty hour week for all now, मैं चालीस घंटे ही काम करूँगी सप्ताह में। Just watch it at the weekend when I have my two days off, तुम लोग ध्यान रखना वीकेंड में जब मैं दो दिनों की छुट्टी लूँगी तब, ठीक है। तो इस पर Doris and Cyril exchange alarmed glances, दोनों काफ़ी चौंक जाते हैं ये बात सुनकर। Then they stare at Mrs Pearson who returns their look calmly, वो लोग काफ़ी आश्चर्यचकित होकर मिसेस पियर्सन को देखते हैं, लेकिन मिसेस पियर्सन काफ़ी शांति से उन्हें देख रही होती है। सिरिल बोलता है कि must grab something to eat, मुझे जल्दी से कुछ खाना होगा नहीं तो मैं अपना ताकत खो दूंगा यहाँ पे, ठीक है। सिरिल किचन की तरफ चला जाता है। डोरिस जो है मूविंग टू द सेटी माँ के पास आती है और बोलती है, mummy you don't mean you are not going to do anything on Saturday and Sunday. मतलब कि आप ये तो नहीं कहना चाह रही है ना कि आप सैटरडे संडे कुछ भी नहीं करेंगी, ऐसा तो नहीं आप बोल रही हैं। तो इस पर मिसेस पियर्सन एयरली मतलब काफ़ी केयरफ्री और कैजुअल तरीके से बोलती है कि नो, मैं इतना भी फार नहीं जाऊंगी, इतना भी ज़्यादा नहीं करूँगी, ठीक है। जस्ट मैं क्या करूँगी, एक दो बिस्तर लगा दूँगी और थोड़ा मोड़ा कुकिंग कर दूँगी एज अ फेवर, ठीक है, जो कि मेरा काम नहीं है उस दिन का। Which means of course I will have to be asked very nicely, लेकिन इतना करने के लिए मुझे अच्छे से बोलना पड़ेगा वो, ठीक है, कि ये काम कर दो, और उसके बाद मुझे थैंक यू भी बोलना पड़ेगा। And generally made a fuss of, made a fuss of का मतलब होता है give attention and treat well. अगर सब लोग मुझे अटेंशन देंगे, अच्छे से ट्रीट करेंगे, तो मैं ये एक दो काम कर दूंगी। कौन सा एक दो काम? बिस्तर लगाना और थोड़ा मोड़ा कुकिंग कर देना, ठीक है। But any of you forty hour a weekers, ठीक है, वो अपने फैमिली को, बेटे बेटी और हस्बैंड को फोर्टी आवर अ वीकर्स बोल के संबोधित करती है, ठीक है, कि तुम अगर तुम में से कोई भी जो हफ्ते में चालीस दिन काम, सॉरी चालीस घंटे काम करता है, अगर वो लोग ये एक्सपेक्ट, तुम लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं अपने सिर पैर मतलब काफ़ी इच्छा से वेट करूँ तुम दोनों, तुम लोगों का सैटरडे संडे तुम लोग का विश पूरा करने के लिए, और अगर तुम लोग मुझे थैंक्स नहीं बोलते हो तो तैयार रहना तुम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से डिसअपॉइंट होने के लिए, ठीक है, तब मैं कुछ भी काम करना बंद कर दूँगी। Might go off for the weekend perhaps, मैं पूरा ही वीकेंड का छुट्टी ले लूँगी, ठीक है। इस पर डोरिस काफ़ी अगास्ट, अगास्ट का मतलब होता है filled with horror and surprise, ये बात सुन के कि मम्मी वीकेंड में छुट्टी ले सकती है, वीकेंड समझते हैं सैटरडे संडे, ठीक है, उस पर छुट्टी ले सकती है, तो डोरिस काफ़ी हॉरर के साथ वो बोलती है कि go off for the weekend, आप वीकेंड में छुट्टी लेंगी? मिसेस पियर्सन बोलती है वाई नॉट, क्यों नहीं, I could do with a change, मुझे चेंज पसंद है, ठीक है। Stuck here day after day, मैं यहाँ पे दिन पर दिन फंसी हुई रहती हूँ, हफ्ते पर हफ्ते यहीं पे पड़ी रहती हूँ, कहीं बाहर नहीं जाती हूँ, ठीक है। अगर मुझे भी चेंज आए, अगर मुझे चेंज नहीं चाहिए तो किसे चेंज चाहिए, ठीक है। डोरिस इस पर बोलती है कि बट वेयर वुड यू, आप कहाँ जाएंगे, ठीक है, किसके साथ जाएंगी? मिस मिसेस पियर्सन बोलती है कि वो मेरा काम है, ठीक है, तुम तो कहीं जाने से पहले किसके साथ जाओगी ये सब तो तुम मुझसे नहीं पूछती हो, ठीक है, ये तो मुझसे नहीं पूछती हो, तो तुम अभी क्यों पूछ रहे हो कि मैं कहाँ जाऊँगी, किसके साथ जाऊँगी? तो इस पर डोरिस बोलती है कि वो अलग बात है, मेरा नहीं पूछना अलग बात है। मिसेस पियर्सन बोलती है कि अलग इतना ही है, डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि मैं तुमसे काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हूँ और तुमसे काफ़ी ज़्यादा बेटर कैपेबल हूँ अब खुद का ध्यान रखने के लिए, ठीक है, इसीलिए वो तुम हो जिसे मुझसे पूछ के जाना चाहिए जहाँ तुम जा रही हो, ठीक है, मुझे तुमसे पूछने का ज़रूरत नहीं है, ऐसा मिसेस पियर्सन डोरिस से बोलती है। डोरिस इस पर बोलती है कि डिड यू फॉल, आप कहीं गिर गई थी क्या, या फिर आपके सिर में कोई चोट लगा है क्या? मिसेस पियर्सन बोलती है नहीं तो, but I will hit you with something girl if you don't stop asking silly question. Like अगर तुम ये बचकाने क्वेश्चंस पूछना बंद नहीं करोगी तो मैं ज़रूर तुम्हें तुम्हारे सिर पर मार दूंगी, ठीक है।
तो ये सुन के डोरिस का मुंह खुला रह जाता है, वो अपने माँ को देखी रहती है और एकदम रेडी हो जाती है रोने के लिए, ठीक है, क्योंकि इतना रूडली ये बात कर रही है इससे। डोरिस इस पर बोलती है कि ओ दिस इज़ ऑफुल, ये काफ़ी बुरा है, और बोल के वो रो, रोने लगती है, नॉट पैशनेटली, काफ़ी दिल से नहीं रोती है लेकिन रोना रोना शुरू कर देती है। मिसेस पियर्सन काफ़ी कोल्डली, मतलब बिना किसी उसमें उन उन पर कोई इफेक्ट नहीं हुआ इनका रोने का, ठीक है। वो बोलती है कि स्टॉप ब्लबरिंग, बड़बड़ाना बंद करो, तुम अब छोटी बच्ची नहीं रही हो। If you are old enough to go out with Charlie Spence you are old enough to behave properly. अगर तुम इतनी बड़ी हो गई हो कि तुम चार्ली स्पेंस के साथ घूमने जा सकती हो, तो तुम इतना बड़े भी हो गई हो कि तुम अच्छे से बिहेव करो, स्टॉप इट, रोना बंद करो, ठीक है। आ, तभी जॉर्ज पियर्सन जो है एंटर्स लेफ्ट। जॉर्ज पियर्सन, अब ये नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हो रहा है, ये हस्बैंड है मिसेस पियर्सन के, ठीक है, मतलब डॉरिस और सिरिल के पिताजी। ये आते हैं, इनका कुछ फीचर बताया गया है। ही इज़ अबाउट फिफ्टी, लगभग पचास साल के हैं ये। फंडामेंटली डिसेंट, फंडामेंटली डिसेंट का मतलब होता है गुड हार्टेड, इनका दिल अच्छा है, ठीक है, आ, अच्छा इंसान है ये, लेकिन साथ साथ ये तो पॉजिटिव एस्पेक्ट हो गया, कुछ कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट भी है इनमें। वो नेगेटिव एस्पेक्ट ये है कि वो काफ़ी सोलेम यानी सीरियस रहने वाले लोग हैं, ठीक है, इनके साथ जल्दी मजाक नहीं किया जा सकता है। सेल्फ इम्पोर्टेंट, मतलब वो ये बिलीव करते हैं कि वो दूसरों से अच्छे हैं, इनका ओपिनियन दूसरों से ज़्यादा मायने रखता है, ठीक है, एरोगेंट टाइप के थोड़ा। और पॉम्पस, मतलब शो ऑफ पे बिलीव करते हैं, मतलब आ, चाहते हैं कि लोग इनको इंपॉर्टेंस दे, समझे, ये इनका कुछ फीचर है। Preferably he should be preferably he should be a heavy slow moving type. अगर आप इस प्ले को प्ले इनैक्ट कर रहे हैं तो इनके लिए ऐसा कैरेक्टर चुनिएगा जो थोड़े मोटे ताज मोटे हो, ठीक है, और थोड़ा धीरे धीरे मूव करे। ही नोटिसेस डोरिस टीयर, तो ये पिताजी घर में आते हैं और देखते हैं कि उनकी बेटी डोरिस रो रही है। देखते ही वो पूछते हैं कि हेलो व्हाट्स दिस, बोले कि क्या हुआ बेटी, क्या रीज़न है कि तुम रो रही हो। डोरिस बोलती है रोते हुए ही कि यू विल सी, आपको दिख जाएगा पिताजी, ठीक है, हम क्यों रो रहे हैं। इतना बोल के डोरिस दौड़ते हुए लेफ्ट की तरफ से निकल जाती है और George stares after her a moment then looks at Mrs Pearson. George देखते हैं कि उनकी बेटी जा रही है दौड़ के, उसके बाद जॉर्ज मिसेस पियर्सन को देखते हैं और बोलते हैं कि क्या उसने कहा यू विल सी, उसने कहा कि मुझे मैं देख लूँगा। मिसेस पियर्सन बोलती है हाँ। जॉर्ज बोलते हैं व्हाट डिड शी मीन, उसका कहने का क्या मतलब था। मिसेस पियर्सन बोलती है कि बेटर आस्क हर, आप उन्हीं से पूछ लीजिए। George look slowly again at the door then at Mrs Pearson. George फिर दरवाजे की तरफ देखते हैं, फिर मिसेस पियर्सन की तरफ देखते हैं, फिर वो नोटिस करते हैं कि मिसेस पियर्सन जो है वो स्टाउट पी रही है और एक और दूसरा सिप लेती है। हिज आईज ऑलमोस्ट बल्ज, ये देख के ये पहला शौक था जो जॉर्ज को लगा, ठीक है, ये तो अभी नया आए हैं सीन में, इनको क्या मालूम घर में क्या क्या चल रहा है। तो देखते हैं कि मिसेस पियर्सन बियर पी रही है।
तो ये देख के जॉर्ज बोलते हैं कि स्टाउट बियर, मिसेस पियर्सन बोलते हैं हाँ। जॉर्ज बोलते हैं अमे चौंक के कि तुम स्टाउट क्यों पी रही हो, ठीक है। पियर्सन बोलती है बिकॉज आई फैंसीड सम, मुझे कुछ पसंद था इसलिए मैंने पी लिया। जॉर्ज बोलते हैं दिन के इस टाइम में? पियर्सन बोलती है हाँ, क्या गलत है इस टाइम में? जॉर्ज बिवाइल्डर्ड कंफ्यूज होकर बोलते हैं कि nothing I suppose. Annie, Annie समझ रहे हैं मिसेस पियर्सन का पूरा नाम क्या है, मिसेस एनी पियर्सन। तो एनी बोलते हैं कि but Annie, but I have never seen you do it before, मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा स्टाउट पीते हुए। मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि ठीक है अब तो तुम देख रहे हो ना। जॉर्ज बोलते हैं विथ हैवी डिस्टेस्ट, इतना स्ट्रेट अब उनको रिप्लाई मिल रहा है कि उनको थोड़ा ख़राब लग रहा है, ठीक है। बोलते हैं कि हाँ and I don't like it, मुझे तो ये पसंद नहीं है ये स्टाउट, ठीक है। इट डजेंट लुक राइट, ये तो ठीक से दिखता भी नहीं है। I am surprise at you, मैं तो चौंक गया हूँ तुम्हें देख करके, तुम कैसे पी रही हो। वेल मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि well that ought to be a nice change for you, चलो अच्छा है तुम्हें कुछ चेंज देखने को मिला। जॉर्ज बोलते हैं व्हाट डू यू मीन, क्या मैं कहने का मतलब क्या है? मिसेस पियर्सन बोलती है कि काफ़ी समय हो गया है कि जब तुम मेरे पे सरप्राइज़ हुए थे, ठीक है जॉर्ज, आज तुम्हें एक सरप्राइज़ मिल गया, ठीक है। तो जॉर्ज बोलते हैं मुझे सरप्राइजेस पसंद नहीं, I am all for a steady going on, मुझे एक जैसा जीवन चाहिए। You ought to know that by this time, तुम्हें ये अभी तक पता हो जाना चाहिए था शादी के इतने साल होने के बाद भी। बाय द वे मैं तुम्हें ये बोलना भूल गया था कि अभी मुझे चाय नहीं चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि आज क्लब में रात को स्पेशल स्नूकर मैच है, ठीक है। स्नूकर समझ रहे आप, इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे मैच को स्नूकर मैच कहते हैं। तो वहाँ पे एक मैच है तो and bit of supper going, और मैच के दौरान कुछ खाने को भी मिलेगा, इसलिए अभी चाय नहीं पीऊँगा, ठीक है। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि हाँ ठीक है, देयर इजंट एनी, चाय वैसे है भी नहीं। जॉर्ज बोलते हैं एस्टोनिश चौंक के बोलते हैं कि तुमने, तुम्हारा कहने का मतलब है कि तुमने चाय नहीं बनाया? पियर्सन बोलती है हाँ, and a good thing too, और अच्छा भी हुआ मैंने नहीं बनाया, नहीं तो फिर अभी वेस्ट हो जाता। जॉर्ज इससे काफ़ी एग्रीव्ड, मतलब उनको इस बात से चोट पहुंचता है। वो बोलते हैं कि that's all very well but suppose I had wanted some, बोलते हैं कि ठीक है लेकिन मान लो कि मुझे अगर चाय चाहिए होता तब क्या होता। मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि माई गुडनेस, देखो लिसन टू दिस, इस इंसान का सुन लो, ठीक है। इस, ये इंसान इसलिए गुस्सा हो रहा है क्योंकि मैंने इसके लिए चाय नहीं बनाया, वो चाय जो इसे चाहिए ही नहीं, ठीक है। Ever tried it at the club, क्या तुमने यही चीज़ कभी अपने क्लब में ट्राई किया है क्या? जॉर्ज बोलते हैं कि क्या ट्राई किया है क्लब में, ठीक से बोलो ज़रा। तो मिसेस पियर्सन यहाँ पे एक्सप्लेन करती है कि तुम कोशिश करना क्लब में जाके कि तुम बार में जाओ और तुम वहाँ पे बोलो कि तुम्हें एक ग्लास ऑफ बियर नहीं चाहिए, ठीक है। लेकिन फिर तुम वहाँ पे गुस्सा भी हो जाओ क्योंकि तुमने, क्योंकि तुमको अभी तक उन्होंने सर्व नहीं किया, ठीक है। ऐसा अगर करके देखना, try that on then, try that on them and see what you get, ऐसा ट्राई करना, देखो तुम्हें फिर क्या मिलता है, कस के धुलाई होगा, ठीक है।
जॉर्ज बोलते हैं इस पर कि I don't know what you are talking about, मुझे पता नहीं तुम क्या बोल रही हो। मिसेस पियर्सन बोलते हैं, बोलती है they would laugh at you even more than they do now, ताकि वो लोग और भी तुम पे ज़्यादा हंसेंगे जितना वो अब हंसते हैं, ठीक है। जॉर्ज बोलते हैं इंडिग्नेंटली, मतलब शोइंग एंगर, तो गुस्सा से बोलते हैं कि लाफ एट मी, मुझ पे हंसते हैं, they don't laugh at me. इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। अ, यहाँ पे एक नया ट्रूथ रिवील हो रहा है जॉर्ज के बारे में कि क्लब में जॉर्ज जो है वो अक्सर क्लब में जाते हैं, ठीक है, स्नूकर मैच के लिए। तो इनको ये बात पता नहीं है कि लोग पीठ पीछे इनका मजाक उड़ाते हैं, इन, इन पे हंसते हैं, ठीक है। तो ये बात मिसेस पियर्सन इनको बता रही है। तो ये बात सुनकर जॉर्ज को काफ़ी धक्का सा लगता है, बोलते हैं कि मुझ पे हंसते हैं, मुझ पे कोई नहीं हंसता है। पियर्सन बोलते हैं कि ऑफकोर्स दे डू, बिल्कुल हंसते हैं, ठीक है, तुम्हें ये बात अभी तक पता हो जाना चाहिए था। Anybody else would have done, किसी कोई और आता तो उसको मालूम हो जाता कि लोग पीठ पीछे उन, उन पे हंसा जा रहा है। You are one of the their standing jokes, तुम एक मजाक बन के रह गए हो, फेमस हो, फेमस मजाक बन गए हो। वो लोग तुम्हें पॉम्पी ऑम्पी पियर्सन बोल के बुलाते हैं क्योंकि वो लोग सोचते हैं कि आप इतने ज़्यादा स्लो हो, इतने ज़्यादा पॉम्पस हो, इसलिए वो लोग आपका नाम मतलब न-, नाम ऐसे पुकारते हैं, पॉम्पी ऑम्पी पियर्सन, ठीक है। जॉर्ज इस पर काफ़ी हॉरिफाइड हो जाते हैं कि नेवर, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि it has always bitten me why, always bitten me का मतलब नेवर अंडरस्टैंड, मतलब कि मुझे ये समझ में नहीं आता है कि आपको वहाँ पे इतना ज़्यादा टाइम क्यों बिताना है ऐसे प्लेस में जहाँ पे लोग आपके पीठ पीछे हंसते हो और कॉलिंग योर नेम्स और आपका नाम का मजाक उड़ाते हो, ऐसे जगह पे आप क्यों जाते हैं। Leaving your wife at home, अपनी वाइफ को घर में छोड़कर हर रात, ठीक है। Instead of going out with her, आप अपनी वाइफ को नहीं ले जाकर, जो आपका मजाक नहीं उड़ाती है एक बेवकूफ़ की तरह, ठीक है, आप वहाँ पे क्यों जाते हैं, ये मुझे समझ में नहीं आता है। तभी क्या होता है, सीन में सिरिल एंटर करता है राइट से, वो एक हाथ में, वो कहाँ गया था, किचन में गया था कुछ खाने के लिए, ठीक है। एक हाथ में, अ, दूध का ग्लास लिया हुआ है, दूसरे हाथ में केक लिया हुआ है। George almost dazed, uh, dazed turns to him appealingly, काफ़ी मतलब हैरान है यहाँ पे जॉर्ज, ठीक है, और वो देखते हैं सिरिल की तरफ अपील करते हुए कि क्या हो रहा है ये सब, ठीक है, आपको सही इशारा करते हैं। जॉर्ज बोलते हैं कि हेयर सिरिल, तुम तो मेरे साथ बहुत, तुम तो मेरे साथ क्लब गए हो एक या फिर दो बार, ठीक है, वे, वे लोग मुझ पर हंसते तो नहीं है, मुझे पॉम्पी वॉम्पी पियर्सन बोल के तो नहीं बुलाते हैं, ऐसा है क्या? तो सिरिल इस पर काफ़ी शर्मा जाता है और हेजिटेट करता है जवाब देने से। तो जॉर्ज काफ़ी गुस्से से बोलते हैं कि गो ऑन टेल मी, बताओ मुझे, डू दे, क्या वो लोग मुझ पर हंसते हैं, ठीक है, मेरा नाम बिगाड़ते हैं क्या? सिरिल काफ़ी एम्बेरस होकर बोलता है कि वेल यस डैड, मतलब कि हाँ पिताजी, I am afraid, मुझे दुख है कि वो लोग ऐसा करते हैं। तो ये बात सुन के जॉर्ज को काफ़ी धक्का लगता है। George slowly looks from one to the other staggered, ठीक है, जॉर्ज कभी सिरिल को देखते हैं, कभी मिसेस पियर्सन को, काफ़ी धक्का सा लगा है। जॉर्ज बोलते हैं slowly, well I will be damned. ये एक बोलने का तरीका है, इसका मतलब होता है expression of surprise and disbelief, ठीक है, इतना सरप्राइज हो गया कि उसको विश्वास नहीं हो रहा है ये चीज़, ठीक है।
ये सुन के जॉर्ज वहाँ से चले जाते हैं slowly, almost as if somebody had hit him with over the head, मानो किसी ने उनके सिर पर मार दिया हो, ऐसे वो घायल की तरह चलते हुए जाते हैं। सिरिल देखते हैं अपने पिताजी को ऐसे जाते हुए, ठीक है, टर्न्स इंडिग्नेटली, काफ़ी गुस्से से अपनी माँ की तरफ घूमता है और बोलता है कि now you shouldn't have told him that, अब आपको ये, ये चीज़ पिताजी को नहीं बोलना चाहिए था माँ, ये सही नहीं है। You have hurt his feelings, आपने उनका फीलिंग को हर्ट कर दिया और मेरे फीलिंग को भी, ठीक है। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि कभी-कभी अच्छा होता है सच जान के हर्ट हो जाना, ठीक है, क्योंकि सच जो है लंबे समय तक हानिकारक नहीं पहुंचाएगा। अगर तुम्हारे पिताजी इतने क्लब नहीं जाते तो, आ, उनका लोग उन पे हंसना भी बंद कर देते, ठीक है। सिरिल ग्लूमिली डाउटफुली बोलता है कि आई डाउट इट, ठीक है, मुझे डाउट है आप क्या बोल रही हैं कि सच अच्छे के लिए बोला जाता है, ये सब, ये बात सिरिल को हजम नहीं हुआ। मिसेस पियर्सन इस पे बोलती है सीवियरली, काफ़ी गुस्से से बोलती है, possibly you do but what I doubt is whether your opinion worth having. ऊपर सिरिल क्या बोला था कि मुझे डाउट है आपकी बातों पे, ठीक है, इनको डाउट हो रहा है। तो इस पे मिसेस पियर्सन काफ़ी गुस्सा हो जाती है, बोलते हैं कि ठीक है तुम, तुमको डाउट हो सकता है, लेकिन तुम्हारा डाउट या फिर तुम्हारा ओपिनियन वर्थ हैविंग, मतलब कोई काम का नहीं है, ठीक है, तुम्हें मालूम ही क्या है, तुम्हें कुछ मालूम नहीं है, तुम सिर्फ सारा समय और अपना सारा अच्छा मनी क्या में वेस्ट करते हो, ग्रे हाउंड रेसेस, एक डॉग रेसिंग होता है, इस पर अपना पैसा और टाइम वेस्ट करते हो, डर्ट ट्रैक्स, आइस शोज, यही सब में तो वेस्ट करते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिरिल का भी अच्छा से कुटाई हो गया। अब सिरिल बोलता है सल्किली, मतलब in bad mood, well what if I do, I have got to enjoy myself somehow haven't I. बोलता है कि क्या हुआ मैं अगर ऐसा करता हूँ तो मैं इंजॉय तो कर ही सकता हूँ, इसमें कोई गलत तो बात तो नहीं है। इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है कि हाँ मैं भी माइंड नहीं करती अगर तुम रियली खुद को इंजॉय कर रहे होते तो, लेकिन क्या तुम खुद से पूछ के देखो क्या तुम खुद इंजॉय करते हो क्या, और ये तुम्हें कहाँ ले जा रहा है, ठीक है। There is a sharp hurried knocking heard off left, तभी क्या होता है कि लेफ्ट दरवाजे से, आ, डोर नॉकिंग का आवाज़ आता है, काफ़ी जल्दी से कोई टकटका रहा है, तो गेस कर ही सकते हैं आप कौन आया होगा, आ, मिसेस फिट्जराल्ड आई होगी, ठीक है, समझ रहे, जिनमें असली मिसेस पियर्सन है। सिरिल बोलता है might be for me I will see, ताकि मेरे लिए कोई आया होगा, मैं देखता हूँ दरवाजे पे। दरवाज़ा खोलता है, Cyril hurries out left, in a moment he re enters, तुरंत वो आता है सिरिल अपनी माँ के पास और बोलता है, closing the door behind him, दरवाज़ा बंद करके आता है और बोलता है कि it's that silly old bag from next door, बोलता है कि वही, आ, बूढ़ी मोटी बेवकूफ़ औरत आई हुई है, ठीक है। किसके बारे में बात हो रहा है, मिसेस फिट्जराल्ड आई हुई है। अब देखिए या तो मिसेस पियर्सन के अंदर कौन है, मिसेस फिट्जराल्ड ही है। अब उनको ये बात सुन के कैसा लगा कि कैसा लगा होगा कि ये लोग अपने उनके बारे में अपने मन में कैसा धारणा लेके बैठे हैं, ठीक है।
यहाँ पे जो सिरिल है वो किसको बोल रहा है? अपनी माँ को बोल रहा है, लेकिन इसे क्या पता वो मिसेस फिजराल्ड को ही बोल रहा है कि वो सिली ओल्ड बैग आई हुई है, ठीक है। You don't want her here do you, मतलब कि आपको तो उन्हें वो अभी नहीं चाहिए, है कि नहीं। मिसेस पियर्सन काफ़ी शार्पली ये बात सुन के गुस्सा हो जाती है, बोलती है कि सर्टनली I do, मुझे पसंद है वो आई है तो आस्क हर इन, उन्हें अंदर बुलाओ, and don't don't call her a silly old bag, उसे सिली ओल्ड बैग बोल के मत बुलाओ, ठीक है। She is a very nice woman, काफ़ी अच्छी औरत है वो, and a lot lot more sense than you will ever have, और तुमसे तो काफ़ी ज़्यादा सेंस है उसमें। समझ रहे हैं मिसेस पियर्सन का ऐसा बोलने का कारण, क्योंकि वो खुद ही तो मिसेस फिजराल्ड है, अपने बारे में कोई कैसे बुरा बोल सकता है, ठीक है। चलिए, Cyril exit lets left, Cyril left की तरफ जाता है। Mrs Pearson finishes her stout, वो बियर पी लेती है, स्मैकिंग हर लिप्स, और जो भी बियर उनके लिप्स पे लग जाता है वो उसको चाट लेती है, ठीक है। Cyril re enters left, ushering in Mrs Fitzgerald. Cyril वापस लेफ्ट में अपियर होता है और वो मिसेस फिजराल्ड को अंदर बुलाता है। Who hesitates in the doorway, Mrs Fitzgerald दरवाजे पे ही हिचकिचाती है। क्यों, समझ रहे हैं, इस पर असली कैरेक्टर किसका है, मिसेस पियर्सन का है। Come in, come in Mrs Fitzgerald, ठीक है, ऐसा सिरिल बोलता है। मिसेस फिजराल्ड बोलती है कि moving to left centre anxiously, वो मिसेस पियर्सन को जाकर बोलती है कि I just wondered it if everything all right, लेकिन मैं सोच रही थी क्या सब यहाँ पे ठीक है कि नहीं। सिरिल सल्कली मतलब इन बैड मूड बोलता है कि नो it isn't, कुछ ठीक नहीं है यहाँ पे। पियर्सन बोलती है sharply of course it is, you be quiet, बोलता है कि हाँ सब ठीक है, तुम चुप रहो, ठीक है, ऐसा सिरिल को बोल देती है। सिरिल इंडिग्नेंटली एंड लाउडली काफ़ी गुस्से से चिल्ला कर बोलता है why should I be quiet, मैं क्यों चुप रहूँ, ठीक है। अब यहाँ पे चिल्लाना शुरू कर रहा है सिरिल। वॉइस रेस किया तो मिसेस पियर्सन फिर चिल्ला के बोलती है because I tell you to, मैं तुम्हें बोल रही हूँ इसलिए तुम चुप रहो, you silly spoiled young pican, ठीक है। पाइकैन का मतलब होता है फूल इडियट, बेवकूफ़, तुम चुप रहो, ठीक है, चिल्ला कर बोलती है। मिसेस फिजराल्ड ये सुन के काफ़ी हर्ट होती है क्योंकि है तो ये इनका ही बेटा। वो बोलती प्रोटेस्टिंग नर्वसली, ठीक है, बोलती है कि ओ नो नो ओ नो श्योरली, बोले कि नहीं नहीं ऐसा मत कीजिए। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है severely now Mrs Fitzgerald just let me manage my family in my own way please, बोलते कि आप मुझे अपनी फैमिली को अपने तरीके से हैंडल करने दीजिए, ऐसा मिसेस पियर्सन फिजराल्ड को बोलती है, ठीक है। मिसेस फिजराल्ड बोलती है यस बट सिरिल, बोलते कि हाँ लेकिन सिरिल, अब देखिए सिरिल इस पर बोलता है सल्कली एंड ग्लोरिंग, मतलब लुकिंग एंग्रीली, काफ़ी गुस्से से बोलता है Mister Cyril Pearson to you please Mrs Fitzgerald. यहाँ पे मिसेस फिजराल्ड ने सिरिल को सिरिल बोल के संबोधित कर दिया, ठीक है। तो ये बात सुन के सिरिल गुस्सा हो जाता है, बोलता है कि आपके लिए तो मैं सिरिल नहीं हूँ, आपके लिए मैं मिस्टर सिरिल पियर्सन हूँ, ठीक है, तो आप मुझे फुल नाम से पुकारिए। Cyril stalks off into the kitchen, इतना बोल के किचन की तरफ चला जाता है।
अब Mrs Fitzgerald moving to the settee, settee की तरफ जाती है जहाँ पे मिसेस पियर्सन बैठी हुई है और धीरे से बोलती है कि ओ डियर व्हाट्स हैपनिंग, क्या हो रहा है यहाँ पे। मिसेस पियर्सन बोलती है काफ़ी शांति से, कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं, just putting them in their places, सबको अब उनका प्लेस में फिट कर रही हूँ, ठीक है। Doing what you ought to have done long since, वो चीज़ कर रही हूँ जो तुम्हें बहुत पहले कर देना चाहिए था। मिसेस फिट्जराल्ड इस पर बोलती है कि इज जॉर्ज होम, क्या जॉर्ज घर आ चुके हैं। She sits beside Mrs Pearson on the settee, Mrs Pearson के बगल में सेटी पे बैठ जाती है, बोलती है कि क्या जॉर्ज घर आ चुके हैं। मिसेस पियर्सन बोलती है हाँ, I have been telling him what they think of him at the club, और मैंने उन्हें बता दिया है कि क्लब में लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं, कैसे उनका मजाक उड़ाया जाता है। इस पे मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है well they think a lot of him don't they. बोलते कि हाँ वे लोग तो अच्छा ही सोचते होंगे इनके बारे में। मिसेस पियर्सन इस पे बोलते हैं नो दे डोंट, नहीं अच्छा नहीं सोचते हैं। And now he knows it, और ये सच्चाई अब जॉर्ज को भी मालूम हो चुका है। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड काफ़ी नर्वस होकर बोलती है ओ dear I wish you hadn't. Mrs Fitzgerald बोलते कि काश आपने ये नहीं बोला होता। मिसेस फिट्जराल्ड, देखिए गलती से यहाँ पे, अ, मिसेस फिट्जराल्ड निकल जाता है इनके मुंह से, क्योंकि असली में तो ये कौन है, मिसेस पियर्सन है, तो ये ठीक ही बोल रही है, लेकिन अभी वो कैरेक्टर में नहीं है, समझ रहे हैं। मिसेस पियर्सन बोलती है कि nonsense, doing them all a world of good and they will be eating out of your hand soon. तो देखिए बेकार का बात है, छोड़ो तुम, मैं तुम्हारे लिए, तुम सब के लिए काफ़ी अच्छे, अच्छा काम कर रही हूँ, ठीक है। और जल्द ही they will be eating out of your hand, eating out of your hand मतलब, uh, you will have them completely under your control, सब तुम्हारे कंट्रोल में होंगे, देख लेना तुम, ठीक है। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि मुझे नहीं लगता है कि मैं इन सबको कंट्रोल करना चाहती हूँ, ठीक है। मिसेस पियर्सन काफ़ी इम्पेशेंटली बोलती है well whatever you want, जो भी तुम्हें चाहिए they will be doing it, वो लोग यही करेंगे, ठीक है, ऑल थ्री ऑफ देम, तीनों के तीनों। Mark my words Mrs Pearson, आप मेरी बातों का ध्यान रखिएगा। तभी जॉर्ज एंटर्स, uh, लेफ्ट ग्लूमिली, काफ़ी दुखी फील करते हुए जॉर्ज आते हैं लेफ्ट की तरफ से। He is unpleasantly surprised when he sees the visitor. जब जॉर्ज देखते हैं किसको, मिसेस फिट्जराल्ड को, लेकिन वो असली में कौन है, मिसेस पियर्सन है, ठीक है। तो जॉर्ज मिसेस फिट्जराल्ड को देख के काफ़ी मतलब और भी ज़्यादा अनप्लीजेंटली सरप्राइज हो जाते हैं, और भी ज़्यादा उदास हो जाते हैं। वो जाते हैं आर्म चेयर में, ठीक है, सिट्स डाउन हेवीली और and gloomily lights his pipe, और वहाँ पे शायद सिगार पीते हैं। Then he looks from Mrs Pearson to Mrs Fitzgerald who is regarding, regarding him anxiously.
फिर वो मिसेस पियर्सन को देखते हैं, फिर मिसेस फिट्जराल्ड को देखते हैं, जो कि उन्हें काफ़ी रिगार्डिंग मतलब इज्जत से दे रही है, ठीक है, इज्जत से देख रही है, क्योंकि है तो उन्हीं का हस्बैंड असली में। जॉर्ज बोलते हैं just looked in for a minute I suppose. Mrs Fitzgerald बोलते हैं कि यहाँ आने के लिए कोई खास रीज़न तो नहीं है, ऐसी कैजुअली आई हैं आप, ऐसा पूछते हैं जॉर्ज मिसेस फिट्जराल्ड से। तो मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है who doesn't know what she is saying, well yes I suppose so George. बोलते कि हाँ यस, थोड़ी देर के लिए आई हूँ जॉर्ज। अब देखिए यहाँ पे भी नाम से संबोधित कर देती है जॉर्ज, इस पे बोलते हैं कि जॉर्ज, ठीक है, काफ़ी चौंक के बोलते हैं George. Mrs Fitzgerald nervously oh I am sorry, बोलते हैं कि हाँ गलत, सॉरी गलती हो गया। मिसेस पियर्सन इम्पेशेंटली फिर बेचैन होकर बोलती है कि व्हाट डज इट मैटर, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, तुम्हारा नाम तो है जॉर्ज, है कि नहीं। Who do you think you are, Duke of Edinburgh, तुम्हारा नाम तो जॉर्ज है ना, तुम खुद को क्या समझ रहे हो, ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग तो नहीं समझ रहे हो। जॉर्ज इस बात के सुनकर काफ़ी गुस्सा हो जाता है क्योंकि एक पड़ोस पड़ोसन के सामने उसकी पत्नी उनका इंसल्ट कर रही है, ठीक है, तो इस पर काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं, बोलते हैं कि what's he is got to do with it, यहाँ पे ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग कहाँ से आ गया बीच में, जस्ट टेल मी दैट, तुम सिर्फ मुझे इतना बताओ। And isn't it bad enough without her calling me George, ठीक है, और इससे पहले ही तो काफ़ी बुरा हो चुका है, अगर उसने मुझे जॉर्ज करके नहीं भी बुलाया होता तो इससे भी तो पहले काफ़ी बुरा हो चुका है अभी का सीन, ठीक है, घर में न चाय मिला, पॉम्पी वॉम्पी पियर्सन, ये सच्चाई मुझे पता चला, जो डोरी से बेचारी वो इतना रो रही है ऊपर में जाके, ठीक है, क्राइंग हर आईज आउट, पूरा रो रही है, ठीक है, पूरी तरीके से। तो ये सब बात सुन लेती है मिसेस फिट्जराल्ड, इनको पता चलता है, ठीक है, यही तो है असली माँ। बोलती है कि oh dear I ought to have known, मुझे काश पता होता ये सब, ये सब हो रहा है घर में। George staring at her annoyed, George अब मिसेस फिट्जराल्ड को काफ़ी गुस्से से देखता है, बोलता है कि you ought to have known, तुम्हें पता होना चाहिए था, ठीक है, क्यों तुम्हें पता होना चाहिए था, तुम तो बाहर वाली हो, तुम्हारा तो कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे Mrs Fitzgerald. Look we are at sixes and sevens here just now, बोलता है कि देखो यहाँ पहले से ही काफ़ी अशांति, सिक्सेस एंड सेवन मतलब केओटिक सिचुएशन है, काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हो रहा है, कन्फ्यूजन वाला माहौल है, पहले से ही घर का माहौल ख़राब है। So perhaps you will excuse us, हमें आप माफ़ कीजिए, आप अच्छा होगा कि आप यहाँ से चली जाएँ। तो इस पर मिसेस पियर्सन बोलती है, इससे पहले कि मिसेस फिट्जराल्ड कुछ बोले, मिसेस पियर्सन बोलती है कि आई वॉन्ट एक्सक्यूज यू, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी। यहाँ पर जॉर्ज बोला था कि आप चली जाओ यहाँ से, तो मिसेस पियर्सन बोलती है इस पर कि मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी जॉर्ज पियर्सन, ठीक है, अगली बार से अगर कोई मेरा दोस्त या फिर कोई पड़ोसन मुझसे मिलने आए तो तुम सबसे पहले जब यहाँ पे आओगे तो कुछ कहना, जैसे कि गुड इवनिंग कहना, हाउ डू यू डू कहना, या फिर कुछ कहना, ठीक है, ऐसा नहीं कि तुम सिर्फ सीधे आना यहाँ पे और बैठ जाना बिना कुछ बोले, ये बैड मैनर्स होता है, ठीक है, ऐसा मत बिहेव करना तुम। तो फिर से लोग फिर से इंसल्ट हो गया यहाँ पे काफ़ी बुरी तरीके से जॉर्ज का। इस पर मिसेस फिट्जराल्ड नर्वस होकर बोलते हैं कि नो इट्स ऑल राइट, ना ना ठीक है कोई बात नहीं।
मिसेस पियर्सन बोलते हैं कि नहीं ठीक नहीं है, ठीक है, we will have some decent manners in this house, इस घर में कुछ मैनर्स होना चाहिए, और I will know the reason why, नहीं तो मैं पूछूँगी कि तुमने क्यों मैनर्स शो नहीं किया, ठीक है, मैं तुम्हें सबक सिखा दूंगी। Glaring at George well, George को देखते हुए बोलती है कि ठीक है कि नहीं जॉर्ज। जॉर्ज बोलता है काफ़ी डरा हुआ, ठीक है, इंटिमिडेटेड, काफ़ी डर, नर्वस फील करता है, बोलता है कि हाँ ठीक है, ठीक है। अब मिसेस पियर्सन टॉन्टिंग हिम, ताना मारते हुए बोलती है कि why don't you get off to your club, तुम अपने क्लब क्यों नहीं चाहते, आज तो स्पेशल नाइट है, ठीक है, they will be waiting for you, वो लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे, ठीक है, हंसने के लिए। गो ऑन देन, जाओ तुम अपने क्लब में, डोंट डिसअपॉइंट देम, उन्हें निराश मत करो, उनको हंसने का मौका दो। जॉर्ज काफ़ी बिटरली चिढ़ जाते हैं इस पर, बोलते हैं कि दैट्स राइट, ठीक है, अब तुम इसके सामने भी तुम मुझे नीचा दिखा दो, तुम मेरा मजाक उड़ा लो। किसके सामने? मिसेस फिट्जराल्ड के सामने। Go on, don't mind me, ठीक है, ठीक है, आ, मेरा तो कोई वैल्यू ही नहीं है घर में, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है तुम्हें। सिक्स एंड सेवन, काफ़ी अफरा तफरी मचा हुआ है, पुअर डॉरीज बुरी तरीके से रो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे पड़ोस के सामने भी, पड़ोसन को भी मज़ा मिल रहा है, ठीक है, कि हमारे घर में झगड़ा हो रहा है। सडनली वो अपना टेम्पर को लूज़ कर देते हैं और मिसेस पियर्सन को देखते हैं और चिल्लाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। जॉर्ज देखिए all right, let her hear it, ठीक है, सुनने दो इन्हें भी क्या चल रहा है हमारे घर में। What's the matter with you, क्या हुआ है तुम्हें, have you gone barmy और व्हाट, क्या तुम पगला गई हो क्या। Mrs Pearson jumping up savagely, savagely मतलब वायलेंट एंड क्रूअल तरीके से। जब यहाँ पे जॉर्ज जो है अपना आवाज़ वॉइस रेस करते हैं तो इस पर मिसेस पियर्सन भी काफ़ी काउंटर अटैक करती है, तुरंत खड़ी हो जाती है और सेवेजली वायलेंट तरीके से मानो उठ के मार देगी, ठीक है, इस तरीके से खड़ी होती है और बोलती है if you shout at me again like that, अगर तुम दोबारा मेरे ऊपर ऐसे चिल्लाए George Pearson, I will slap your big fat silly face, मैं तुम्हारे मोटे चेहरे पे, बड़े मोटे चेहरे पे, बेवकूफ़ वाले चेहरे पे स्लैप, थप्पड़ मार दूंगी, ठीक है, अगर ऐसा किए तो। अब ये देखिए जॉर्ज फिर, फिर से और बुरी तरीके से बेइज्जती हो रहा है जॉर्ज का। मिसेस पियर्सन मोर्निंग, मतलब काफ़ी दुख भरे स्वर में बोलते कि oh no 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 please Mrs Fitzgerald, Mrs Pearson sits. तुरंत मिसेस फिट्जराल्ड यहाँ पे मामला को ठंडा करती है, बोलते कि नहीं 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 ऐसा मत कीजिए, क्योंकि मिसेस फिट्जराल्ड का ही तो पति है जॉर्ज, अस-, मतलब इसके अंदर क्या है, मिसेस पियर्सन है, उनका ही तो पति है जॉर्ज, ठीक है, तो कैसे देख सकती है कि कोई बाहर वाली औरत उनको ऐसे थप्पड़ मारने का बात बोल दे, ठीक है। बोलते कि नहीं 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 ऐसा मत कीजिए, और इत-, इतना वो नर्वस हो गई है कि वो अपने कैरेक्टर को भूल जाती है और मिसेस फिट्जराल्ड बोल देती है। मिसेस पियर्सन को ये क्या बोल देती है, मिसेस फिट्जराल्ड, लेकिन इन्हें पता नहीं अभी यहाँ पे सीन में जॉर्ज भी है।
ठीक है, अब जॉर्ज इस बात को कैसे एक्सेप्ट एक्सपेक्ट करे कि ये इनको मिसेस फिट्जराल्ड क्यों बोल रही है। देखिए जॉर्ज यहाँ पे बोलते हैं स्टेयरिंग एट हर बिवाइल्डर्ड, वो और भी ज़्यादा कंफ्यूज होके देखते हैं मिसेस फिट्जराल्ड की तरफ और बोलते हैं either I am off my chump, क्या तो मैं पागल हो गया हूँ और यू टू आर, क्या या फिर तुम दोनों पागल हुई हो, पागल हो गई हो। How do you mean, no no please Mrs Fitzgerald, आप कहना क्या चाहिए, आपने यहाँ पे कहा ओ नो नो मिसेस फिट्जराल्ड, तो no no please Mrs Fitzgerald, इसका कहने का मतलब क्या है? Look you are Mrs Fitzgerald, बोले कि आप हैं मिसेस फिट्जराल्ड, आप इनको क्यों मिसेस फिट्जराल्ड बोल रही है, ठीक है। Why you are telling yourself to stop when you are not doing anything, तो आप खुद को ही रोकने को क्यों बोल रही है, आप तो खुद कुछ नहीं कर रही हैं, ठीक है। आप इनको बोलिए रोकने के लिए, मिसेस पियर्सन को बोलिए रोकने के लिए, ठीक है, तब आपके बात में कोई सेंस होगा। तब वो मिसेस पियर्सन को की तरफ देख, की तरफ देखते हैं और बोलते हैं I think you must be tiddly, मतलब मुझे लगता है कि तुम स्लाइट, टिडली का मतलब स्लाइटली ड्रंक, तुम अपने होश में नहीं हो, ठीक है, तुम नशे में हो कोई। मिसेस पियर्सन फिर से स्टेट स्टार्टिंग अप सेवेजली, फिर से वो वायलेंट तरीके से खड़ी होती है, बोलती है कि से that again, फिर से कहना तू, क्या कहा तुमने, मतलब अब अगर जॉर्ज एक शब्द भी बोला तो इसका धुलाई हो जाएगा, ठीक है, जॉर्ज पियर्सन। तो जॉर्ज काफ़ी डर जाता है, बोलता है कि all right all right all right, ठीक है ठीक है, अब मैं कुछ नहीं बोलूँगा। तभी सीन में डॉरिस आती है, ठीक है, लुकिंग मिजरेबल, काफ़ी दुखी दिख रही है वो। She is still wearing the wrap, अभी भी वो रैप पहनी हुई है, मतलब तैयार होने से पहले जो ऊपर में कपड़ा पहना जाता है वो पहनी हुई है। Mrs Pearson sits on the settee, और मिसेस पियर्सन सेटी पे अभी भी बैठी हुई है। फिर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि हेलो डॉरिस डियर, डॉरिस बोलती है हेलो मिसेस फिट्जराल्ड। फिट्जराल्ड बोलती है I thought you are going out with Charlie Spence tonight, मुझे तो लगा था तुम आज चार्ली स्पेंस के साथ जा रही हो बाहर। तो देखिए असली माँ तो यही है, इसके अंदर तो मिसेस पियर्सन है, इनको पता है कि वो चार्ली पियर्सन के साथ चार्ली स्पेंस के साथ बाहर जा रही है। डॉरिस इस बात से काफ़ी गुस्सा हो जाती है कि इन्हें भी ये बात पता है, कहता है कि what's that to do with you, इससे आपका क्या लेना देना, मैं किसी के साथ भी जाऊँ। इस पर मिसेस पियर्सन फिर से इंटरफेयर करती है बीच में, बोलती है स्टॉप दैट, रुको। मिसेस फिट्जराल्ड नर्वसली हो गए, नो that's all right, लगता है ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ पे जो बदतमीजी से बात करती है तभी मिसेस पियर्सन रोकती है उन्हें, तो इस पर मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि ना ना ठीक है कोई बात नहीं। तो मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है काफ़ी गुस्से से, it isn't all right, ये ठीक नहीं है, मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी किसी से भी इस तरीके से बात करे। वो बोलती है कि मिसेस फिट्जराल्ड को अच्छे से जवाब दो, ठीक है, और फिर ऊपर जाओ, ठीक है। Doris looks wonderingly at her father, Doris काफ़ी चौंक गई है कि कैसे उनकी माँ में मिसेस फिट्जराल्ड के लिए इतना सिंपैथी कब से जग गया, ठीक है। जॉर्ज बोलते हैं, वो भी काफ़ी दुखी में, डोंट लुक एट मी, बोलते बेटी मेरी तरफ मत देखो, I give it up, I just give it up, मैंने तो सरेंडर कर दिया है, मेरे से कुछ नहीं होगा इस घर में, ठीक है।
काफ़ी गुस्से से बोलती है कि वेल आंसर हर, ठीक है, बोलती है कि सही तरीके से आंसर करो मिसेस फिट्जराल्ड को। डॉरिस इन बैड मूड बोलती है कि I am going out with Charlie Spence tonight but now I have sorry I was going out with Charlie Spence but now I have called it off. लेकिन हाँ मैं जा रही थी चार्ली स्पेंस के साथ, लेकिन अब मैंने वो प्लान कैंसिल कर दिया है, ठीक है, ऐसा वो रिप्लाई देती है मिसेस फिट्जराल्ड को। तो मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है कि ओ what a pity dear, why have you, बोलते कि बड़े दुख की बात है, क्यों तुमने ऐसा किया। तो Doris with a flash of temper, थोड़ा गर्मी दिखाते हुए बोलती है बिकॉज अगर आपको जानना ही है तो सुनिए, क्योंकि मेरी माँ ने has been going on at me making me feel miserable, मेरी माँ सुबह से ही मुझे डांट रही है, ठीक है, मुझे दुख पहुँचा रही है। And saying he is got buck teeth and is half witted, और मेरी माँ कहती है कि चार्ली स्पेंस जो है ना, इसका दांत निकला हुआ है, बुद्धि कम है, ठीक है, ऐसा बोलती है मेरी माँ। तो मिसेस फिट्जराल्ड इस पर जवाब देती है rather bolder to Mrs Pearson, थोड़ा हिम्मत दिखाते हुए मिसेस पियर्सन को बोलती है कि अरे आप मेरी बेटी को आपने ऐसा क्यों कहा। बोलती है oh you shouldn't have said that, you shouldn't have said that, बोलती है कि आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए था। तो मिसेस पियर्सन भी शार्पली काफ़ी तेज़ी से बोलती है कि Mrs Fitzgerald I will manage my family, you manage yours, मतलब कि मैं अपने फैमिली को मैनेज कर लूँगी, आप अपनी को, वाले को मैनेज कीजिए। तो जॉर्ज तभी काफ़ी ग्रीमली, मतलब अनहैप्पी, एंग्री, गुस्से से बोलते हैं ticking her off now are you Annie, ticking her off now बोलते हैं कि अब तुम इसे स्कोल्ड कर रही हो। मिसेस पियर्सन जो है यहाँ पे बोलती है कि मैं अपने फैमिली को मैनेज कर लूँगी, आप अपने को मैनेज कीजिए। तो जॉर्ज इस पर बोलते हैं कि अब तुम इन्हें भी डांटना शुरू कर दी, ठीक है। मिसेस पियर्सन फिर और भी ज़्यादा गुस्से से बोलती है कि they are waiting for you at the club, मतलब कि आपका इंतजार कर रहे हैं वो लोग क्लब में जॉर्ज, डोंट फॉरगेट, आप ये बात मत भूलो। And don't start crying again Doris, Doris को बोलती है कि तुम फिर से रोना मत स्टार्ट कर देना। तभी Mrs Fitzgerald getting up with sudden decision खड़ी होती है और बोलती है दैट्स इनफ, क्वाइट इनफ, ये बहुत हुआ, ठीक है। George and Doris stare at her bewildered, फिर ये दोनों, ये दोनों काफ़ी कंफ्यूज तरीके से मिसेस फिट्जराल्ड को देखते हैं। तब मिसेस फिट्जराल्ड ने कहा कि ये बहुत हुआ, ये दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या बहुत हुआ, क्या बोल रही है ये। मिसेस फिट्जराल्ड जॉर्ज और डॉरिस को बोलती है कि आप लोग सुनिए, आप दोनों, मुझे कुछ प्राइवेट छोटी सी बात करनी है मिसेस फिट्स। फिर, फिर से वो सच बोलने वाली होती कि फिर से वो खुद को करेक्ट करती है, बोलती कि मुझे छोटी सी बात करनी है मिसेस पियर्सन के साथ, ठीक है। So I will be obliged if you will leave us alone for a few minutes. अच्छा लगेगा कि अगर आप कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दे। मैं आपको बता दूंगी जब हमारा बातचीत खत्म हो जाएगा तब। Go on please, I promise you that you won't regret it. अब मैं आपको प्रॉमिस करती हूँ कि आप दोनों को अफसोस नहीं होगा, कुछ समय दीजिए मुझे, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कुछ हो रहा है जिसे सिर्फ मैं डील कर सकती हूँ, ऐसा मिसेस फिट्जराल्ड इन दोनों को बोलती है, ठीक है।
जॉर्ज बोलते हैं कि राइजिंग खड़े होते हुए बोलते हैं कि I am glad somebody can, चलो कोई तो है जो इन्हें टैकल कर सकता है, कॉज आई काट, मेरे से तो नहीं हुआ, कम ऑन डोरिस, बोलते हैं चलो बेटी चलते हैं। अब सीन से जॉर्ज और डोरिस दोनों ही चले जाते हैं। जैसे ही वो लोग चले जाते हैं तब मिसेस फिट्जराल्ड जल्दी से टेबल की तरफ आती है और बैठती है और मिसेस पियर्सन को भी बुलाती है, ठीक है, कि आइए यहाँ पे। और मिसेस फिट्जराल्ड फिर बोलती है, मिसेस मिसेस फिट्जराल्ड मतलब जिनमें अभी किसका कैरेक्टर है, मिसेस पियर्सन का, वो बोलती है कि we must change back now, देखिए अब हमें चेंज कर लेना चाहिए जल्दी। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है कि क्यों? मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है because things this has gone far enough, क्योंकि मामला काफ़ी बिगड़ गया है, मैं देख पा रही हूँ कि सभी मिजरेबल दुखी है, ठीक है, और मुझे इससे ये देखा नहीं जा रहा है। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है कि थोड़ा देर और, ठीक है, तब इन सब का भला हो जाएगा, ऑलरेडी काफ़ी डिफरेंस आना शुरू हो चुका है, ठीक है। ये बोल के she moves to right of the table and sits, ठीक है। मिसेस फिट्जराल्ड इस पर बोलती है कि no I can't stand any more of it, मुझसे अभी और देखा नहीं जा रहा है, I really can't, we must change back, hurry up please Mrs Fitzgerald. Mrs Pearson इस पर बोलती है वेल इफ़ यू इंसिस्ट, ठीक है अगर आप इतना जिद कर रही हो तो चलिए ठीक है, कैरेक्टर एक्सचेंज कर लेते हैं। Mrs Fitzgerald yes I do, please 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 आप कीजिए, ठीक है। She stretches her hand across the table eagerly, Mrs Pearson takes them. Mrs Fitzgerald अपना हाथ आगे बढ़ाती है, मिसेस पियर्सन भी उनके हाथों में हाथ डाल के हाथ डाल देती है। मिसेस पियर्सन बोलती है क्वाइट नाउ रिलैक्स, ठीक है अब तुम एकदम रिलैक्स हो जाओ। Mrs Pearson and Mrs Fitzgerald stare at each other, दोनों एक दूसरे को देखते हैं, मटरिंग एग्जैक्टली एज बिफोर, फिर वही पहले वाला मंत्र वो बोलती है। फिर वैसे ही सेम पहले की तरह एक्शन होता है, पहले दोनों एकदम रिलैक्स बेहोश की तरह हो जाते हैं, फिर वापस फिर से होश में आते हैं। But this time of course they become their proper personality, इस बार दोनों एक दूसरे का करेक्ट बॉडी में पर्सनैलिटी आ चुका है, ठीक है। मिसेस फिट्जराल्ड जो कि असली में अब मिसेस फिट्जराल्ड है, वो बोलती है oh well I enjoy that, मुझे काफ़ी मज़ा आया। मिसेस पियर्सन बोलती है मुझे उतना नहीं आया। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है well you ought to have done, now listen, लेकिन तुम्हें ऐसा करना चाहिए था, आप सुनो मेरी बात। मिसेस पियर्सन अब तुम वापस से सॉफ्ट मत हो जाना उन पर फिर से, ठीक है, नहीं तो मेरा सारा किया कराया वेस्ट हो जाएगा। मिसेस पियर्सन इस पर बोलती है I will try not to, मैं कोशिश करूँगी कि ज़्यादा सॉफ्ट ना हो ना हो। मिसेस फिट्जराल्ड इस पर बोलती है they have not had as long as I would like to have given them, जितना समय मैं चाहती थी उतना समय तो मैं उन्हें सही ट्रीटमेंट नहीं दे पाई, और अगर एक दो घंटा मुझे रफ ट्रीटमेंट देने का मौका मिल जाता तो मैं पक्का श्योर हो जाती ये लोग सही लाइन पे आ जाते। मिसेस पियर्सन बोलती है I am sure they will do better now, मुझे यकीन है कि ये लोग अब अच्छा हो जाएंगे, though I don't know how I am going to explain, मुझे मालूम नहीं कि मैं चीज़ों को कैसे एक्सप्लेन करूँगी इन लोगों को।
मिसेस फिट्जराल्ड इस पर बोलती है काफ़ी स्ट्रिक्टली कि don't start, don't you start any explaining और अपोलोजाइजिंग, ठीक है, भूल के भी तुम कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश मत करना या फिर माफ़ी मांगने की कोशिश मत करना, नहीं तो सारा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। मिसेस पियर्सन विथ स्पिरिट बोलती है it's all right for you, ठीक है, बोलते हैं कि तो आपके लिए सब ठीक होगा Mrs Fitzgerald, after all they aren't your husband and children. आपने जो इतना बुरी तरीके से ट्रीट किया मेरे हस्बैंड और बच्चे को, ये आपके लिए ठीक होगा क्योंकि वो आपके हस्बैंड और बच्चे नहीं है, मेरे, मुझे तो फ़र्क पड़ता है। मिसेस फिट्जराल्ड इम्प्रेसिव तरीके से बोलती है कि now you listen to me, अब तुम मेरी बात सुनो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम उन्हें स्पॉइल कर रही हो, ठीक है, और वे लोग तुम्हें अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं। अगर तुम कोई भी माफ़ी मांगोगी, कोई भी एक्सप्लेनेशन दोगी, ठीक है, तो तुम्हारा जो पहले वाला पोजीशन था वही वापस पहुंच जाओगी। मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ dear, just give them a look, उन्हें थोड़ा स्ट्रिक्टली देखो, अ टोन ऑफ वॉइस, तुम्हारा वॉइस थोड़ा फॉर्म करो, ठीक है, now and again to suggest you might be tough with them if you wanted to be. कभी कभी ऐसा चीज़ कर लिया करो ये सजेस्ट करने के लिए कि अगर तुम चाहो तो तुम भी स्ट्रिक्ट रफ हो सकती हो उनके खिलाफ। And it ought to work, और ये इतना ही काम करेगा। Anyhow we can test it, और हम इसका टेस्ट भी कर सकते हैं। मिसेस पियर्सन बोलती है कैसे टेस्ट करें कि ये तुम्हारा जो ट्रीटमेंट है वो काम किया कि नहीं, ये लोग सब लाइन पे आए कि नहीं, इसको कैसे टेस्ट, टेस्ट करें। मिसेस फिट्जराल्ड इस पे बोलती है well what is it you would like them to do that they don't do. ऐसा कौन सा काम है जो तुम उनसे करवाना चाहती हो जो वो लोग करते नहीं है। Stop at home for once, ठीक है, क्या तुम चाहती हो कि उनको हम सब घर में रोक दें, सबको घर में रोकना चाहती हो क्या? मिसेस पियर्सन इसे बोलती है हाँ, and give me hand with supper, और वो लोग मुझे खाना बनाने में भी हेल्प करें। मिसेस पियर फिट्जराल्ड बोलती है anything you would like them to do that you enjoy whether they do और नॉट. ऐसा कोई चीज़ है जो तुम, आ, करना चाहती हो जिससे तुम्हें इंजॉयमेंट मिले, भले ही वो लोग इंजॉय करें या फिर ना करें, ऐसा कोई चीज़ है क्या? मिसेस पियर्सन हिचकिचाते हुए बोलते कि हाँ ऐसा चीज़ तो है, मुझे पसंद है रमी का गेम खेलना, ठीक है, of course I hardly ever have one except at, except at Christmas. मुझे रमी खेलने का मौका नहीं मिलता इन लोगों के साथ, सिर्फ क्रिसमस में मिलता है मौका, तो मुझे रमी खेलना पसंद है। मिसेस फिट्जराल्ड गेटिंग अप, खड़े होते हुए बोलती है कि that will do then, तो मैंने इतना ट्रीटमेंट दे दिया है कि ये लोग तुम्हारा इतना बात तो मान ही लेंगे। वो लेफ्ट की तरफ जाती है दरवाजे की तरफ और जाते जाते बोलती है but remember keep firm और you have had it, याद रखना कि तुम टाइट रहना नहीं तो हो गया काम। तभी वो दरवाज़ा खोलती है और कॉलिंग बाकी सबको बुलाती है, ठीक है, जॉर्ज, डॉरी, सिरिल सबको, होय you can come in, ताकि तुम लोग आ सकते हो।
Coming away from the door and moving right slightly quietly, but remember remember a firm hand. जाते जाते बोलती है कि याद रखना फर्म हैंड। तभी सीन में जॉर्ज, डोरिस और सिरिल ये दोनों आते हैं डोरवे से, लुकिंग एप्रीहेंसिवली, काफ़ी घबरा घबराहट भरे तरीके से देखते हैं मिसेस पियर्सन को। और मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है I am just off to let you enjoy yourself, मैं जा रही हूँ, अब तुम सब लोग इंजॉय करो। जो पूरा फैमिली है, तीन जन, जो जॉर्ज, डोरिस और सिरिल, ये सब लोग मिसेस पियर्सन को काफ़ी एंशियसली देखते हैं। आ, जो जब मिसेस पियर्सन जो है अब क्या करती है, स्माइल करती है इन लोगों की तरफ, ठीक है। तो much relieved they smile back at her. तो ये पूरी फैमिली भी, जॉर्ज, डोरिस और सिरिल, ये तीनों भी इनको स्माइल बैक करते हैं, ठीक है। डोरिस एंशियसली पूछती है यस मदर, हाँ मम्मी। मिसेस पियर्सन स्माइल करते हुए बोलती है कि seeing that you don't want to go out, I will tell you what I thought you to. अब चूंकि तुम बाहर नहीं जा रही हो तो मैंने सोचा है कि तुम क्या करोगी। मिसेस फिट्जराल्ड फिर फाइनल वार्निंग देती है, अभी भी वो गई नहीं है, दरवाजे पे खड़े खड़े फाइनल वार्निंग देती है, याद रखना। मिसेस पियर्सन सिर हिला के हाँ बोलती है, ठीक है। नो ऑब्जेक्शंस आई होप, ठीक है, बोलती है कि मुझे लगता है कि तुम्हें कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं है, मैं क्या सोची हूँ उस पर। जॉर्ज हम्बली बोलता है no mother, whatever you say, नहीं नहीं जो तुम बोलो। मिसेस पियर्सन बोलती है स्माइल करते हुए कि मैं ये सोची हूँ कि we would have a nice family game of rummy, हम सब लोग मिलकर रमी गेम खेलेंगे। उसके बाद तुम बच्चे लोग जो हो, डोरिस और सिरिल, तुम लोग जाके खाना बनाओगे, ठीक है, जब तक मैं तुम्हारे पिताजी के साथ बैठ के बात करूँगी और टाइम स्पेंड करूँगी। जॉर्ज इस पे बोलते हैं सूट्स मी, ठीक है, मैं तो रेडी हूँ इसके लिए। He looks challengingly at the children, वो बच्चे की तरफ देख के पूछते हैं कि तुम दोनों का क्या ओपिनियन है। सिरिल बोलता है हेस्टिली यस, जो भी जल्दी से बोलता है कि हाँ ठीक है, दैट्स ऑल राइट, हम लोग खाना में हेल्प कर देंगे, खाना बना देंगे। डॉरिस बोलती है कि हाँ वेल आई, हिचकिचाते हुए हिचकिचाती है। तभी उसकी मम्मी बोलती है व्हाट, स्पीक अप, क्या तुम क्लियर बोलो, करोगे कि नहीं। डॉरिस बोलती है हेस्टिली, वो भी जल्दी से बोलती है ओ I think it would be lovely, काफ़ी अच्छा रहेगा, पहले हम रमी गेम खेलेंगे फिर हम बच्चे खाना बनाएंगे आप लोगों के लिए। मिसेस पियर्सन स्माइल करते हुए बोलती है गुड बाय मिसेस फिट्जराल्ड। अब मिसेस फिट्जराल्ड को बाय बाय बोलती है। अब मिसेस फिट्जराल्ड चली जाती है, बोलती बोलती कि वापस फिर आइएगा। मिसेस फिट्जराल्ड बोलती है yes dear, good night all, have a nice time, अच्छे से समय पे स्पेंड करो। तभी मिसेस फिट्जराल्ड चली जाती है और जो फैमिली है वो एक साथ माँ की तरफ आते हैं, तभी पर्दा गिर जाता है। बस इसी के साथ ये जो पूरा प्ले था वो एंड हो गया। तो उम्मीद करते हैं आपको ये प्ले समझ में आया होगा, ईजी ही प्ले था और अच्छा भी लगा होगा ये प्ले का ये सुन के, ठीक है, कैसे ये सीन सब हुआ है वो अच्छा लगा होगा आपको। चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कोई अगर डाउट कन्फ्यूजन है तो कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये तीन काम कर देना है, लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.